Hey everyone, this is Inder Vikram, welcome to Magnet Brains. So, हमने सुना है practice makes man perfect, even a perfect practice makes man perfect. तो आज हमने जो है वो फर्स्ट चैप्टर के क्वेश्चन आंसर्स प्रैक्टिस करने हैं, ठीक है। तो वैसे तो आपको थोड़ा सा हेक्टिक लग सकता है, बोरिंग लग सकता है, तो चलिए क्यों ना हम इसे इस वीडियो फॉर्म में सॉल्व करें। तो क्वेश्चंस आपके सामने लिखे हुए हैं, आंसर्स भी लिखे हुए हैं, मैं उन्हें एक्सप्लेन करूंगा, ठीक है। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन है, which source enable us to understand the history of early humans, यानी आदि मानव जो है, पुराना इंसान जो है, पुराने ज़माने का जो इंसान है, ठीक है, उसकी जो History है, उसका जो इतिहास है, वो हमें कैसे पता चलता है, कौन-कौन से ऐसे सोर्सेस हैं जो हमें इनेबल करते हैं उसकी History जानने के लिए, ठीक है। तो हमारे पास जो सोर्सेस हैं वो हैं प्राइम सोर्सेस की बात करें, स्टोन टूल्स, फॉसिल्स, ठीक है, हंटिंग गैदरिंग के भी टूल्स हैं, केव्स मिली हैं बहुत सारी, है ना। तो प्राइमरी अगर हम कहें तो फॉसिल्स हैं और स्टोन टूल्स हैं। फॉसिल्स क्या होते हैं आपको बहुत अच्छे से पता है। स्टोन टूल्स क्या होते हैं आपने इस लेसन में पढ़ा हुआ है। स्टोन टूल्स यानी डिफरेंट डिफरेंट टाइप के स्टोन को आ, उन्होंने जो है शार्प करके, उसे तोड़ के, उसे एजेस में काट के टूल्स बनाए, ठीक है। ये टूल्स उन्हें हंटिंग में भी काम आते थे, ठीक है। इसके अलावा और बहुत सारे एक्टिविटीज़ में काम आते थे, ठीक है। फॉसिल्स क्या होते हैं ये हमें पता है, हमने पढ़ा हुआ है फर्स्ट चैप्टर में कि फॉसिल्स जो होते हैं old remains of plant, animals और ह्यूमंस, यानी इंसानों के, पौधों के या दूसरे जानवरों के बचे कुचे अवशेष, उनकी बॉडी के, उनके, उनके स्केलेटन्स के, ठीक है, फॉसिल्स कहलाते हैं। इनकी केमिकल एनालिसिस के थ्रू या डिफरेंट डिफरेंट मेथड्स के थ्रू हम उनकी एज का पता लगा लेते हैं। तो हमारे पास जो सोर्सेस हुए वो दो तरीके के इंपॉर्टेंट सोर्सेस हुए, फॉसिल्स और स्टोन टूल्स। अब दूसरा क्वेश्चन क्या कहता है, what do you know about Karl Fuhlrott? So Karl Fuhlrott कौन थे? तो आपने वो कहानी तो बहुत अच्छे से सुनी होगी, है ना, <clears throat> निएंडर वैली वाली, ये निएंडर वैली वाली कहानी। तो इस दौरान क्या हुआ था, यहाँ पर निएंडर वैली में जब लाइमस्टोन क्वेरिंग चल रही थी, वहाँ पे कुछ लेबर्स काम कर रहे थे। उन लेबर्स को क्या है, कुछ स्केलेटल्स मिले, खोपड़ी मिली थी, ठीक है। अब उन्होंने उस खोपड़ी को फिर क्या दिया, एक टीचर थे वहाँ पे, नेचुरल History के टीचर थे कार्ल फुलरॉट, ठीक है, नेचुरल हिस्टोरियन थे। कहाँ थे? जर्मनी में। कौन से शहर में? डसलडॉर्फ नाम के शहर में तो इन्होंने कार्ल फुलरॉथ ने क्या किया, उसे एग्जामिन किया, लेकिन उन्हें जब समझ नहीं आया तो उन्होंने इस खोपड़ी को एक प्लास्टर कास्ट करके फिर किसको भेजा था, हरमन शाह हसन को भेजा था। तो आपको याद होगा, ठीक है, ये स्कल हैंड ओवर किया गया था, स्केलेटल फ्रेगमेंट्स हैंड ओवर किए गए थे इनको, ठीक है ना। <clears throat> चलिए, name the book published by Charles Darwin. Charles Darwin ने कौन सी बुक पब्लिश की थी, ठीक है, when was it published and what did he argue in it. Charles Darwin ने कौन सी बुक पब्लिश की, उसमें क्या आर्ग्यूमेंट था उनका और किस ईयर में वो बुक पब्लिश हुई थी। तो चार्ल्स डार्विन की बहुत फेमस बुक है, ठीक है, book published by Charles Darwin on the origin of species, नई प्रजातियों की उत्पत्ति, on the origin of species, ये बुक का नाम था और ये बुक पब्लिश हुई थी ट्वेंटी फोर्थ ऑफ नवंबर 1859 को। बहुत इंपॉर्टेंट है ये बुक। क्यों बहुत इंपॉर्टेंट है ये बुक? क्योंकि इस बुक ने सालों से, सदियों से जो चला आ रहा एक कंफ्यूजन था, या हम कह दें कि एक क्यूरियोसिटी थी, उसको सॉल्व किया था। ये क्यूरियोसिटी क्या थी कि एक्चुअल में ह्यूमन एवोल्यूशन कैसे हुआ है और ह्यूमन एवोल्यूशन में कौन-कौन से सब स्पीसीज हैं या कौन से दूसरे एनिमल से ह्यूमंस का डेवलपमेंट हुआ है। तो चार्ल्स डार्विन ने इस चीज को प्रूव कर दिया कि ह्यूमंस का जो एवोल्यूशन हुआ है वो दूसरे एनिमल्स से हुआ है, एप्स लाइक एनिमल से हुआ है। कब प्रूव किया? 1859 में प्रूव किया, ठीक है। तो नेचुरल, अ, सिलेक्शन की थ्योरी थी इनकी, नेचुरल सिलेक्शन की थ्योरी के थ्रू इन्होंने ये आर्गुमेंट दिया था, यानी इनकी बुक में इन्होंने एनवायरमेंटल चेंजेस को एक मेन फैक्टर माना था ह्यूमन डेवलपमेंट के पीछे। क्लियर हो गया? तो क्वेश्चन 3 का answer Charles Darwin, twenty fourth of November 1859 on the origin of species. आगे बढ़ते हैं, फिर आता है डिफाइन फॉसिल्स। तो अभी हमने पहला ही क्वेश्चन सॉल्व किया था जिसमें फॉसिल के बारे में पूछा गया था, यानी फॉसिल का जिक्र आया था। तो स्टोन टूल्स और स्टोन टूल्स और फॉसिल्स, ये दो चीजें हमने वहां पे डिस्कस करी थी। तो यहां पे अब हम डिफाइन भी कर देते हैं। चलिए फॉसिल्स को, फॉसिल की definition, the word fossil is used to describe the remains of very old plants, human and animals, यानी जो पुराने एनिमल्स हैं, सदियों लाखों साल पहले या तो वो डेथ हो गए, या तो जो है जब उनकी डेथ हुई तो वो, आ, किसी सॉइल के नीचे दब गए, ठीक है। तो उनके रिमेन्स आज भी हमें मिलते हैं, वो प्लांट हो सकता है या फिर ह्यूमन बींग्स भी हो सकते हैं, ठीक है, which have left their marks on the rock. Obvious सी बात है, जिस भी लेयर जो बनेगी उनकी तो किसी न किसी रॉक के नीचे बनेगी। तो जब आप उसको क्या करेंगे, एक्सकेवेट करेंगे, तो उस रॉक में क्या होगा, या तो पूरा का पूरा स्केलेटल मिलेगा आपको या फिर उसके इंप्रेशंस मिलेंगे। दो चीजें हमने वहां पे देखी थी जब हम चैप्टर डिस्कशन कर रहे थे, तो या तो पूरा का पूरा स्केलेटल मिलेगा हमें या फिर क्या होगा, उसके कुछ इंप्रेशंस मिलेंगे, है ना। तो वो अपने निशान वहां पे छोड़ते हैं या फिर वो पूरा का पूरा स्केलेटल ही रहता है, तो ये फॉसिल कहलाता है। तो simply fossil is the remains बचा कुचा अवशेष जो लेफ्ट है, ठीक है, <clears throat> these remains are preserved for many years. As I said, जैसा कि मैंने कहा, लाखों साल तक, करोड़ों साल तक ये जो स्केलेटल रिमेन्स है ये दबे रहते हैं और फिर कभी भी, कभी कभार जब एक्सकेवेशंस होते हैं उस पर्टिकुलर एरिया में तो वो इस तरीके से सीक्रेट्स बाहर निकल के आते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। What are the two differences between hominids and hominoids? तो आपको याद होगा जब मैं आपको स्टोरी ऑफ ह्यूमन एवोल्यूशन बता रहा था तो स्टोरी ऑफ ह्यूमन एवोल्यूशन में हमने डिस्कस किया था, क्या डिस्कस किया था कि प्राइमेट्स जो कि मैमल से ही आते हैं, ठीक है, इन्हीं प्राइमेट से आगे जाके दो ब्रांचेस निकलेंगी, होमिनिड्स और होमिनोइड्स। सो इनमें क्या डिफरेंस था? बेसिक डिफरेंस जो है होमिनिड्स और होमिनोइड्स में क्या क्या था? Hominoids have a smaller brain as compare to hominids, यानी जो आपके होमिनोइड्स हैं ये होमिनिड्स के कंपैरिजन में अनडेवलप्ड हैं, क्योंकि इनका ब्रेन क्या है, छोटा है, ब्रेन का साइज काफी छोटा था। So they were more close to apes, बंदरों के, मंकीज के ज्यादा क्लोज है वो कंपैरेटिवली होमिनोइड्स, ठीक है। और होमिनिड्स का कंपैरेटिवली जो स्कल का साइज है वो लार्ज है, बड़ा है। दूसरा difference, hominids have an upright posture and bipedal locomotion while hominoids are quadrupeds. हमने कंपैरिजन किया था, याद होगा आपको, एक कंपैरेटिव टेबल बनी हुई थी, एक साइड होमिनिड्स और एक साइड होमिनोइड्स थे। तो होमिनिड्स कौन है? जो धीरे धीरे सीधे खड़े होकर चल रहे हैं। बाइपेडलिज्म शुरू हो गया है, ये लोग पेड़ से उतर के ग्राउंड्स पे चल रहे हैं, ओपन ग्राउंड्स पर चल रहे हैं, ठीक है, ओपन एयर साइट्स पर चल रहे हैं, और इन ओपन एयर साइट्स पर क्या है, ये फ्री हो रहे हैं, धीरे धीरे इनके हाथ फ्री हो रहे हैं, इसलिए बाइपेडलिज्म शुरू हो रहा है और अपराइट पोस्चर को ये अडॉप्ट कर रहे हैं ग्रेजुअली। जबकि होमिनोइड्स अभी भी क्वाड्रुपेड्स थे, चार पैर से ही चलते थे। दैट इज वाई आप ऑब्जर्वेशन अगर निकालेंगे तो they were more close to the monkeys और the apes. Comparatively, hominids were more closer to the advanced human. Advanced human means जो उस दौरान की डेवलपमेंट की स्टेज थी उसकी तरफ इनका इंक्लाइनेशन था। क्लियर है? तो हमें समझ में आ गया होमिनिड्स और होमिनोइड्स में क्या डिफरेंस है। ब्रेन का साइज, फिर उनका upright posture, the way they walk, और दूसरी चीज इसमें बाइपेडलिज्म और क्वाड्रुपेड। तो इस तरीके से ये डिफरेंस हो गया। आगे बढ़ते हैं हम। <clears throat> Write any two evidences that hominoids have African origin. पूरे चैप्टर में हमने ये डिस्कशन किया, पूरे चैप्टर में कि जो ह्यूमन एवोल्यूशन हुआ है that was started from which continent? Africa. African continent से शुरू हुआ है हमारा ह्यूमन एवोल्यूशन। अब यहां पे आपको क्वेश्चन क्या कह रहा है, आपको दो एविडेंसेस देने हैं, दो प्रमाण देने हैं, दो प्रूफ देने हैं जो प्रूफ कर रहे हो कि ह्यूमन एवोल्यूशन अफ्रीका से हुआ है। तो चलिए दे देते हैं प्रूफ। पहला, a group of African apes is closely related to hominoids, यानी आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस से हमें क्या पता चला है कि अफ्रीका में कुछ जो एप्स हैं, अफ्रीकन जो एप्स हैं, अफ्रीका के जो कपी बंदरों की एक प्रजाति है, वो क्या है, that is closely related to hominoids. अभी हमने होमिनोइड्स के बारे में पढ़ा, होमिनोइड्स क्या थे, एक तरीके से क्लोजली रिलेटेड थे किसके, प्राइमेट्स के, एप्स के, बंदरों के, ठीक है। तो a group of African apes when they were examined, जब उनका परीक्षण हुआ तो ये पता चला कि they were more closely to hominoids. इसका मतलब अब होमिनोइड्स जो है वही जो है, अ, प्राइमेट से आए, इन्हीं में से ब्रांच डेवलप हो रही है होमिनिड्स की, तो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ रिलेशन तो है, अफ्रीकन ओरिजिन है, ये चीज प्रूव करती है। Early hominoids have been found in East Africa dated back to 5.6 million year ago, यानी 5.6 मिलियन ईयर एगो, लगभग साढ़े पचास लाख साल पहले हमें यहां पर अर्ली होमिनोइड्स के एविडेंसेस मिल रहे हैं। कहां पर? ईस्ट अफ्रीका में, ठीक है। अफ्रीका कॉन्टिनेंट बनाएंगे तो आपको ये एरिया जो है ये ईस्ट अफ्रीका हमने पढ़ा है, वहां पे तंजानिया वगैरह, इथियोपिया वगैरह में बहुत सारे ऐसे, अ, एविडेंसेस और मिले भी हैं। क्लियर है? तो यहां से हमें क्लियर हो गया, ये दो एविडेंसेस है जो प्रूफ कर रहे हैं कि अफ्रीकन ओरिजिन है किसकी, होमिनोइड्स की। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। To which family does hominids belong to? किस फैमिली को बिलोंग करते थे होमिनिड्स? तो hominids belong to Hominidae family. Hominidae family primate से ही आ रही है, क्लियर है। और होमिनिडी फैमिली के दो ब्रांचेस कर दिए, होमिनोइड्स और होमिनिड, ठीक है ना। तो इस तरीके से होमिनिड्स बन गए। आगे जाके होमिनिन और इस तरीके से स्पीसीज आएंगी, फिर होमो आएगा, इसी से ऑस्ट्रेलोपिथेकस आएगा, इसी से ये सारा सीरीज हम पढ़ चुके हैं। So this family belongs to all forms of human being existed on the earth, यानी मॉडर्न टाइम पर जो इंसान है उस, उसका जो एग्जिस्टेंस है उसकी अगर आप ओरिजिन ट्रेस करेंगे तो किसे ट्रेस करेंगे, होमिनिड से ही करेंगे, क्योंकि they were more closer to the modern man. याद आ गया आपको, ठीक है। हमने बात की थी होमोनिडी, होमिनिडी को दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया था। क्यों? क्योंकि उनके फिजिकल फीचर्स थोड़े से अलग-अलग हो रहे थे, उनके कैरेक्टरिस्टिक्स अलग-अलग हो रहे थे, होमिन, होमिनॉइड और होमिनिडी, होमिनिड्स एक्चुअली। तो होमिनॉइड और hominids, bipedalism quadrupeds, sorry bipedalism quadrupeds, ये क्वाड्रुपेड्स और बाइपेडलिज्म इनमें था, ये चार पैर से चलते थे, ये दो पैर से चलते थे, ठीक है। ये चूंकि चार पैर से चलते थे इसलिए अपराइट वॉकिंग नहीं थी इनमें, ये चूंकि दो पैर से चलते थे तो अपराइट वॉकिंग होती, ठीक है। तो होमिनिड्स जो है <clears throat> किस फैमिली को बिलोंग करते हैं, होमिनिडी फैमिली को बिलोंग करते हैं, और ये मॉडर्न ह्यूमन बींग्स के ज्यादा क्लियर हैं। आगे बढ़ते हैं, टू विच फैमिली, ओके ये क्वेश्चन हो गया। आगे बढ़ते हैं, describe in brief the distinctive feature of hominids.
तो अब वही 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 जब आप रिवाइज करोगे तो एक टाइम ऐसा आने वाला है आपके दिमाग में होमिनिड होमिनॉइड ऐसा सपनों में आने वाले हैं, है ना। यानी आपको सारी चीजें मेमोराइज हो जाने वाली है कि होमिनॉइड्स की क्या कैरेक्टरिस्टिक्स थी, होमिनिड्स की क्या कैरेक्टरिस्टिक्स थी। That is why we are revising the similar types of question again and again. Describe in brief the distinctive features. थोड़ा थोड़ा स्लाइड स्लाइड चेंजेस है आप देख रहे हैं क्वेश्चन में, ताकि हर एक उस एस्पेक्ट को हम डिस्कस कर लें जो एस्पेक्ट इस चैप्टर में इंपॉर्टेंट तौर पर डिस्कस किया गया है, ठीक है। और प्लस जो सब स्टेजेस हैं उनकी क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, कोई आ, जैसे प्राइमेट्स है, जैसे होमोनिडी है, जैसे होमिनोइड्स है, ऑस्ट्रेलोपिथेकस है, ठीक है, होमो इरेक्टस है, नियंडरथल है, होमोसेपियंस है, इनकी क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, ये सब आपको धीरे धीरे समझ में आ जाने वाली है। सो, आपको ब्रीफ में क्या डिस्क्राइब करना है, क्या चीज वर्णन करनी है, डिस्टिंक्टिव फीचर, कुछ विशेष लक्षण यहां पर आपको बताने हैं किसके, होमिनिड्स के। तो they have large brain size, clear है। पहले हमने बात किया होमिनॉइड में जब कंपैरिजन किया था तो होमिनॉइड्स का दिमाग क्या था, कंपैरेटिवली छोटा था, ठीक है। तो इनका ब्रेन का साइज बड़ा हुआ, अपने जो प्रिकर्सर्स थे यानी अपनी जो पूर्ववर्ती स्पीसीज थी उसके तुलना में क्या है, इनका ब्रेन का साइज बड़ा है। ब्रेन का साइज बड़ा होने का मतलब है ज्यादा rational, mental abilities comparatively develop हैं अपने पूर्वज से। They have bipedal locomotions and upright posture. तो तीन चीजें आप दिमाग में बैठा लीजिए होमिनिड्स के बारे में। सबसे पहला है ब्रेन साइज, दिमाग का आकार इनके बड़ा है, अपराइट वॉकिंग है, सीधा खड़े होके चलते हैं, और अब सीधा खड़े होके कंप्लीटली नहीं, but upright walking has already started in hominids. फिर दूसरा बाइपेडल लोकोमोशन, यानी दो पैर से इनका गति या प्रचलन होता है, यानी एक स्थान से दूसरे स्थान जब जाते हैं तो अपने दो पैरों का इस्तेमाल करते हैं, और इनके ऊपर के जो दो पैर, हाथ, कुछ भी कह दें आप, क्योंकि उसका इस्तेमाल पहले होता था जब ये क्वाड्रुपेड्स थे, तो अब ये फ्री हो गए हैं, जिनका इस्तेमाल ये दूसरे कामों में करते हैं, जैसे आपने पढ़ा था बेबी कैरी करने के लिए, टूल्स को पकड़ने के लिए और दूसरी अदर एक्टिविटीज में। How will you differentiate hominoids from monkeys? तो अब आप मंकीज को, पहले आपने होमिनॉइड्स को होमिनिड्स से डिफरेंशिएट किया, अब होमिनॉइड्स को उनके पूर्वज यानी मंकीज से आप कैसे डिफरेंशिएट करोगे? तो different from monkeys in following ways, निम्नलिखित तरीकों से ये अलग-अलग हैं। कैसा? Hominoids have a larger body, यानी मंकीज आर कंपैरेटिवली शॉर्टर, बंदर जो थे वो होमिनॉइड्स की तुलना में थोड़ा छोटे थे, ठीक है, जबकि होमिनॉइड्स का शरीर बंदरों की तुलना में बड़ा है, ठीक है। They do not have tails like monkeys, तो होमिनॉइड्स अब क्या हो रहा है, एक नया डेवलपमेंट देखने के लिए आ रहा है, ठीक है। और वो क्या है, they have, they don't have, do not have tails like monkeys, बंदरों की तरह की पूंछ नहीं है इनके पास। उसका रीजन क्या है? उसका रीजन ये है कि भले ये क्वाड्रुपेड्स थे लेकिन पेड़ों पे कम रहते थे, ये चार पैरों पे जरूर चलते थे पर पेड़ों का इस्तेमाल धीरे धीरे कम कर रहे थे, ठीक है। और पेड़ पर जब बंदर रहता है तो आप जान लीजिए कि पूंछ उसका काम क्या, क्या करती है। पूंछ एक तरीके से एक हाथ या पैर ही है उसका, बैलेंस बनाने में हेल्प करती है उसको, ठीक है। बंदर ऊपर से कभी गिर रहा होगा तो वो पूंछ के सहारे भी लटक जाएगा टहनी पे, ठीक है। So that tail was actually helping in balancing their locomotion, उनके गति प्रचलन, उनके मूवमेंट को बैलेंस करता था। अब जरूरत नहीं थी उतना ज्यादा, पेड़ पे उछल कूद नहीं हो रही थी, इसलिए क्या था, they do not have tails, इसलिए उनकी धीरे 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 पूंछ क्या हो रही है, कम हो रही है। इसीलिए आज के जमाने में भी आपको पूंछ नहीं है, क्योंकि अब आप पूंछ का इस्तेमाल ही नहीं करते हो, है ना। हम्म, so there is a longer period of development and dependency amongst hominoids. Clear है? There is a longer period of development and dependency amongst hominoids. यानी क्या कह रहा है ये कि इनका जो डेवलपमेंट पीरियड था वो कंपैरेटिवली लॉन्गर था, ठीक है, और इनकी जो डिपेंडेंसी थी वो भी कंपैरेटिवली लॉन्गर थी, ठीक है। तो ये तीन डेवलपमेंट्स या हम कहें तीन तरीके से हम डिफरेंशिएट कर सकते हैं, ठीक है। Larger body, do not have tails, longer period of development, यानी इनके विकास में थोड़ा सा ज्यादा समय लेते थे ये, जन्म से लेकर वयस्क होने तक का जो डेवलपमेंट का टाइम पीरियड होता था उसमें इन्हें ज्यादा लंबा समय लगता था। मंकीज का डेवलपमेंट कंपैरेटिवली ज्यादा हो जाएगा, ठीक है। चलिए, तो ये तीन चीजें हमने समझ ली यहां, आगे बढ़ते हैं। What are genus? आप में से अगर कुछ लोगों ने साइंस पढ़ी है टेंथ में तो आपने ह्यूमन क्लासिफिकेशन तो कभी ना कभी अपने लाइफ में पढ़ा ही होगा। ह्यूमन क्लासिफिकेशन में आपको किंगडम, फाइलम, जीनस, स्पीसीज, है ना, इस तरीके का नाम सुनने को मिले होंगे। तो पर्टिकुलर आप कह सकते हैं एक तरीके से एक ग्रुप, एक बहुत कॉमन टर्म अगर मैं इस्तेमाल करूं, so what are genus name two important genus of hominids. तो जीनस क्या है आपको बताना है, और साथ में यह भी बताना है कि जो होमिनिड्स हैं उनके दो इंपॉर्टेंट जीनस कौन-कौन से हैं। तो hominids are divided into different branches, ठीक है, they are known as genus. तो जैसा कि मैंने कहा जीनस का आप जनरल टर्म कह सकते हैं ग्रुप, तो होमिनिड्स को आप डिफरेंट दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिए, इनको आपने बाकी नाम दिया जीनस। अब ये दो जीनस अलग-अलग हैं, वो हैं ऑस्ट्रेलोपिथेकस एंड होमो। हमने जब क्लासिफिकेशन पढ़ा है ह्यूमंस का, स्टोरी ऑफ ह्यूमन एवोल्यूशन में पार्ट ए में, उस दौरान जो प्रिकर्सर वाला हमारा वीडियो था उसमें हमने क्या किया था कि होमिनिड्स को दो कैटेगरीज में या दो जीनस में डिवाइड किया था। यानी होमिनिड्स से ही आगे कौन डेवलप हुए, ऑस्ट्रेलोपिथेकस डेवलप हुए और फिर होमो डेवलप हुए। क्लियर है? ऑस्ट्रेलोपिथेकस से कंपैरेटिवली एडवांस था Homo, that is why it is called wise man, ठीक है, थोड़ा सा बुद्धिमान था ये, इसके ब्रेन का साइज कंपैरेटिवली ज्यादा डेवलप था।
किसके? होमिनिड्स की तुलना में। तो क्लियर हो गया आपको, जीनस एक्चुअली ग्रुप है और होमिनिड्स को दो अलग-अलग ग्रुप्स में डिवाइड किया गया, ऑस्ट्रेलोपिथेकस और होमो में, ठीक है। सो जीनस वर्ड ही इस्तेमाल करेंगे, मैंने ग्रुप जो है वो जनरल टर्म इस्तेमाल किया ताकि आपको याद रहे। डिफाइन स्पीसीज, प्रजाति, डिफाइन स्पीसीज, प्रजातियाँ क्या होती हैं, ठीक है। How human species are differentiated from each other, प्रजातियाँ क्या होती हैं और ह्यूमन स्पीसीज, मानवीय जातियाँ या प्रजातियाँ जो होती हैं वो डिफरेंशिएटेड कैसे होंगी एक दूसरे से, एक दूसरे से उन्हें हम अलग अलग कैसे कर सकते हैं, कैसे डिफरेंशिएट कर सकते हैं। So the term species is used to describe the group of organisms that can produce fertile offspring. आपको एक्सप्लेन किया था मैंने कि स्पीसीज वही होती हैं जिसमें सिमिलर टाइप ऑफ ऑर्गेनिजम्स रहते हैं और ये क्या करते हैं, अपनी संततियाँ उत्पन्न करते हैं। तो similar organisms should be there, clear है? Group of organism that can produce fertile offspring. अलग अलग प्रजातियों के जब जीव होते हैं उनमें अगर रिप्रोडक्शन की प्रोसेस होती है तो कई बार there is a strong possibility that the fertile organisms will not be produced, यानी जो संततियाँ उत्पन्न होंगी, जो अगला प्रजाति का नए जनरेशन का जीव आएगा वो हो सकता है फर्टाइल ना हो। फर्टाइल का मतलब अगली जनरेशन उत्पन्न करने में सक्षम ना हो, ठीक है, इसलिए फर्टाइल ऑफस्प्रिंग्स नहीं आती हैं। फॉर एग्जाम्पल आपने म्यूल का नाम सुना होगा, म्यूल, म्यूल यानी खच्चर, तो हम सब खच्चर के बारे में जानते हैं। तो जस्ट एक एग्जाम्पल है आपको रिलेट करने के लिए, खच्चर क्या होता है, घोड़े और गधे के हाइब्रिड, अ, जो है वो वर्जन से बनता है, यानी घोड़ा और जो गधा है उसमें जब हाइब्रिडाइजेशन कराया गया, यानी दोनों को जब कंबाइन कराया गया, दोनों के बीच में जब रिप्रोडक्शन कराया गया, ठीक है, तो म्यूल यानी खच्चर उत्पन्न हुआ। लेकिन खच्चर क्या होता है, स्टेराइल होता है, फर्टाइल नहीं होता है, ठीक है। खच्चर can not produce another खच्चर, ठीक है। तो यहाँ पर इंपॉर्टेंट हमें समझना है फर्टाइल ऑफस्प्रिंग, ठीक है, क्योंकि गधा और घोड़ा दो अलग-अलग स्पीसीज हैं और घोड़े और घोड़े का जब कॉम्बिनेशन हो रहा है तो जो घोड़ा उत्पन्न हो रहा है that can produce another घोड़ा, that can produce, है ना, because that is fertile, तो वो क्या है, संतति उत्पन्न करने में सक्षम है। क्लियर है? इसलिए एक ही स्पीसीज है। स्पीसीज क्या होती हैं, group of organisms that can produce fertile offspring, ये इंपॉर्टेंट होना चाहिए। तो एक ही प्रजाति के जीवों के बीच में प्रजनन या रिप्रोडक्शन की प्रोसेस होती है। अगर अलग-अलग प्रजाति के जीवों में प्रजनन या रिप्रोडक्शन की प्रोसेस होती है तो there is a strong possibility as I said कि फर्टाइल ऑफस्प्रिंग नहीं होते हैं। Human species are differentiated from each other on the basis of the structure of their bones.
तो आपको दिखाया गया था, एक कर्व दिखाया गया था, स्कल्स के डिफरेंशिएशन थे उसमें, और जितने भी अभी तक एविडेंसेस हुए हैं उन सब में यही एक इंपॉर्टेंट चीज हमारे सामने आई है। आप देखेंगे बंदर से, प्राइमेट्स से लेके और मॉडर्न होमोसेपियंस तक आपको क्या डिफरेंस मिलता है? उनके बोन स्ट्रक्चर में ही तो डिफरेंस मिलता है। अगर आप एक प्राइमेट्स को देखेंगे तो प्राइमेट्स की जो बॉडी है वो डिफरेंट है, उनका बोन स्ट्रक्चर डिफरेंट है, और यहां पर होमोसेपियंस का बोन स्ट्रक्चर डिफरेंट है, स्केलेटल उनका डिफरेंस है, ठीक है, बिल्कुल बहुत ज्यादा डिफरेंस है। स्कल साइज में डिफरेंस है, हाथों की बोन्स में डिफरेंस है, पैरों की बोन्स में डिफरेंस है, वर्टिब्रल कॉलम में डिफरेंस है, lot of differences are there on this level of bone structure, ठीक है। तो हमें समझ में आ गया, प्रजातियां हमने डिफाइन कर ली, how species, human species are differentiated from each other, मनुष्यों की अलग-अलग प्रजातियां एक दूसरे से कैसे अलग-अलग हैं, तो हड्डियों की संरचना के आधार पर अलग-अलग हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। When did glaciation phase come into being? What were its impact? Ice age देखी है, तो आइस एज का मतलब क्या है? वो एज जहां पर पूरा बर्फ ही बर्फ फैला हुआ था, तो उसी को हम ग्लेशिएशन फेज के नाम से भी जानते हैं, ठीक है ना। So glaciation phase is literally known as ice age. तो हमने कार्टून्स में देखा हुआ है आइस एज को, है ना, मूवीज में देखा हुआ, आइस एज मूवी आई हुई है, देख सकते हैं रिलेट करने के लिए। तो आइस एज को ही हम ग्लेशिएशन फेज या वाइस वर्सा कह दो, यानी glaciation phase is also known as ice age, ठीक है। तो इस दौरान टेम्परेचर बहुत लो था, पृथ्वी, majority of earth portion was covered by ice, पूरे पृथ्वी में बर्फ बर्फ और बर्फ भरी हुई थी, ठीक है। It came into being around 2.5 million years back, यानी कब आया था ग्लेशिएशन पीरियड? लगभग आ, आप कह दें साढ़े बीस लाख साल पहले, ठीक है, पृथ्वी में ग्लेशिएशन पीरियड था। The whole land portion was covered by ice, पूरे पृथ्वी का जो धरातल है, लैंड पोर्शन है, वो कैसे कवर था? वो आइस से कवर था। इंपैक्ट, इसका प्रभाव क्या पड़ा? टेम्परेचर स्टार्टेड डिक्रीजिंग, ऑब्वियसली बर्फ की बर्फ है, बर्फ फैली हुई है, बर्फ की चादर पड़ी हुई चारों तरफ, तो क्या होगा? टेम्परेचर कंपैरेटिवली काम डाउन, नीचे आता चला जाएगा। तो टेम्परेचर स्टार्टेड डिक्रीजिंग, तापमान नीचे चला जाता गया, नीचे जाता चला गया। Grassland began to expand and the cost of forest, यानी इस समय धीरे धीरे चूंकि एक्सट्रीम क्लाइमेटिक एनवायरनमेंट था, इस एक्सट्रीम क्लाइमेटिक एनवायरनमेंट में क्या होता है, जब टेम्परेचर बहुत ज्यादा होता है उस दौरान ऑब्वियसली बात है फोटोसिंथेसिस उस लेवल पे तो होगा नहीं, तो जो बड़े प्लांट्स हैं यानी जो बड़े ट्रीज हैं, फॉरेस्ट हैं, जंगल हैं, वो क्या होंगे, वो ऑब्वियसली उनको उतना न्यूट्रिशन तो मिलेगा नहीं, तो वो धीरे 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 क्या होगा, वो एक्सटिंक्ट या डिक्रीज होते चले जाएंगे।
डिक्रीज होते चले जाएँगे और ग्रासलैंड, घास के मैदान जो होंगे कंपेरेटिवली बढ़ेंगे, ठीक है। तो क्या होगा, पेड़ से आप उतरोगे नीचे, है ना, अब आपको ग्रासलैंड में चलना पड़ेगा, मैदानों में चलना पड़ेगा, है ना। यानी ये चीज ह्यूमन एवोल्यूशन को और क्या करेगा, ट्रिगर करेगा, आगे लेके जाएगा। होपफुली आपको समझ में आ गया इस क्वेश्चन का आंसर। आगे बढ़ते हैं। How have the fossils of human species been classified? मनुष्यों के जो जीवाश्म हैं उनको कैसे आप वर्गीकृत कर सकते हैं? How have been the fossils of human species been classified? मनुष्य की अलग-अलग प्रजातियों के जीवाश्मों को आप कैसे वर्गीकृत कर सकते हैं? तो फॉसिल्स जो हैं ह्यूमन स्पीसीज के, उनको वैज्ञानिकों ने तीन वर्गों में बांटा है, तीन कैटेगरीज में डिवाइड किया है, होमो हैबिलिस, इरेक्टस और सेपियंस। क्लियर है? <clears throat> यानी जीवाश्मों के आधार पर अगर आप कहेंगे तो तीन कैटेगरीज हैं इंसानों की प्रजातियों की, तीन महत्वपूर्ण कैटेगरीज हैं। वह कैटेगरी जब इंसान लगभग टूल्स बनाना सीख गया था, टूल मेकर, तो उसे कहते थे होमो हैबिलिस। फिर इंसान जब सीधा खड़ा होकर एकदम कंप्लीट अपराइट वॉकिंग करने लग गया, वर्टिब्रल कॉलम उसका सीधा हो गया, रीढ़ की हड्डी कंप्लीटली स्ट्रेट हो गई, तो उसे होमो इरेक्टस कहते हैं, इरेक्टेड पोजीशन में था। होमोसेपियंस जब आप जैसा हो गया, वाइस मैन यानी बुद्धिमान इंसान बन गया, थिंकिंग, सोचने विचारने की प्रक्रिया आ गई, रेशनलिज्म, तार्किकता बढ़ गई उस इंसान के अंदर, ठीक है, बदमाश हो गया कुल मिला के, तो वो होमोसेपियंस हो गया, ठीक है ना। तो जो फॉसिल्स हैं होमोसेपियंस के, उनको हमने किस कैटेगरी में बांट दिया? तीन कैटेगरी में। हमने का मतलब साइंटिस्ट ने बांट दिया, ठीक है ना। <clears throat> मैं जो कुछ भी कह रहा हूँ वो सब साइंटिस्ट की बातें हैं एक्चुअल में, ठीक है ना। So name two places where the fossils of human Homo habilis have been discovered. आपको दो जगह बतानी है, दो ऐसे प्लेसेस का नाम बताना है जहाँ पर क्या है, होमो हैबिलिस के आपको जीवाश्म मिले हैं, फॉसिल्स मिले हैं, ठीक है, डिस्कवर किए गए हैं। The places where the fossils of Homo habilis have been discovered, यानी वो दो जगह जहाँ पर होमो हैबिलिस, कौन था होमो हैबिलिस, अभी कुछ सेकंड्स पहले डिस्कस किया, टूल मेकर इंसान था, ठीक है। तो ओमो एथियोपिया और ओदुवाई गॉर्ज तंजानिया में, तो ये दो जगह हैं। अफ्रीका में रिफ्ट वैली, आपने ईस्टर्न अफ्रीका में रिफ्ट वैली देखी है ना, वहाँ पर ओदुवाई गॉर्ज है, <clears throat> सकरी घाटी है, ठीक है। तो तंजानिया नाम के देश के पास है, अफ्रीका में ही, अफ्रीका तो कॉन्टिनेंट है, आपको समझ में आया है ना। तो होम ओमो, तो ये दो जगह हैं, ओमो और ओदुवाई गॉर्ज। दिमाग में आप इंप्रिंट कर लीजिए, छाप लीजिए, है ना, कि दो जगह हैं जहाँ से हमें किसके एविडेंसेस मिलते हैं, होमो हैबिलिस के एविडेंसेस मिलते हैं, ओमो एथियोपिया और ओदुवाई गॉर्ज तंजानिया। होपफुली आपको ये क्लियर है। <clears throat> चलिए देखते जाएँगे देखते जाएँगे तो ऐसे ऐसे में ही आपको लगभग 40 क्वेश्चन तो याद हो ही जाएँगे।
Where were the fossils of earlier Homo erectus found? सबसे पहले किन जगहों पर सीधे खड़े होकर चलने वाले इंसान के प्रमाण मिले हैं आपको? They were found at following sites. चार साइट्स लिखी हुई यहाँ पे, केन्या, मोजोकेर्टो, संगिरान और जावा। तो ये चार जगहें हैं, इनके नाम आप छाप लीजिए, केन्या, मोजोकर्तो और संगिरान और जावा, क्योंकि अभी इनके नाम आगे आने वाले हैं इसलिए ज्यादा यहाँ पे डिटेल नहीं डिस्क्राइब कर रहा हूं मैं, लेकिन ये चार साइट्स हैं, इन चार साइट्स का नाम दिमाग में अभी आप इंप्रिंट कर लो, ठीक है, जहां से आपको किसके एविडेंसेस मिले हैं, होमो इरेक्टस के एविडेंसेस मिले हैं। <clears throat> चलिए, give two examples where the names of the fossils are derived from. आपको दो एग्जाम्पल देने हैं, दो उदाहरण देने हैं, where the name of the fossils derived from, ठीक है। होमो हाइडलबर्गेंसिस कहां पर है ये? जर्मनी। आपने जर्मनी का एक शहर है जिसका नाम सुना होगा हेडलबर्ग, यहां पर मॉडर्न होमो सेपियंस की एक स्पीसीज का एविडेंस मिल रहा है आपको, ठीक है ना। तो आ, कुल मिला के चूंकि आपको नाम देना है जहां से इंसान की स्पीसीज आई और जगह के नाम पे पड़ गई एक्चुअल में, क्लियर है। डिराइव्ड का मतलब होता है वहीं से निकला हो, ठीक है। एक बार अच्छे से क्वेश्चन समझा देता हूं, होपफुली अगर नहीं समझ में आया होगा तो। आपको दो एग्जाम्पल देने हैं जहां पर से क्या है, फॉसिल्स के जो नाम है, जीवाश्म का जो नाम है वहां पे उस जीवाश्म का नाम उस जगह के नाम पे पड़ा है, ठीक है। दूसरी स्पीसीज है होमो निएंडरथलेंसिस। तो पहले क्या थी, होमो हाइडलबर्गेंसिस, यानी हाइडलबर्ग में उसका एविडेंस मिला, तो यहां पर इसका एविडेंस मिल रहा है निएंडर वैली में, तो उसकी लोकेशन निएंडर वैली हो गई, इसलिए उस लोकेशन के नाम पे उसका नाम, उस स्पीसीज का नाम डिराइव हो गया, ठीक है। अब निएंडर वैली जर्मनी में, डुसलडॉर्फ शहर, ये सारी चीजें आपको एकदम टिप ऑफ द टंग हो जानी चाहिए, है ना, जुबान पे आ जानी चाहिए। तो दो हॉट स्पॉट्स डिस्कस कर लिए हमने। पहला हॉट स्पॉट क्या था, जर्मनी शहर का हाइडलबर्ग, जर्मनी का हाइडलबर्ग शहर, और दूसरा जर्मनी का डुसलडॉर्फ शहर। तो वहां पर निएंडर वैली है, वहां पर मिला, इसलिए उस पर्टिकुलर स्पीसीज का नाम रख दिया हमने होमो निएंडरथलेंसिस और दूसरा होमो हाइडलबर्गेनेंसिस, ठीक है। तो इस तरीके से दो स्पीसीज हो गई, दो एग्जाम्पल हो गए। होपफुली आपको समझ में आ गया है ये। आगे बढ़ते हैं। The fossils of which Homo heidelbergensis have been widely distributed and where they are found. यानी the fossils of which Homo heidelbergensis, यानी Homo heidelbergensis का कौन सा जीवाश्म, ठीक है, have been widely distributed, सबसे ज्यादा मात्रा में फैला हुआ है यहां वहां पर, और कहां से वो प्राप्त हुआ है, क्लियर है। The fossils of Homo heidelbergensis have been widely distributed, ठीक है, ये तो हमें पता है कि होमोसेपियंस के ही बस क्लोज थे ये, अब आपको पता है जब अफ्रीका से ह्यूमन बींग्स निकले तो अफ्रीका से निकल के अलग अलग कॉन्टिनेंट्स की तरफ वो स्प्रेड हो गए और इवेंचुअली फिर अलग अलग साइंटिस्ट को वो एक्सकेवेशंस के दौरान मिले। अब चूंकि इनके जो कैरेक्टरिस्टिक्स थे वो होमोसेपियंस के काफी क्लोज थे, इसलिए इनका नाम होमोसेपियंस तो एक कॉमन स्टेज हो गई जिस स्टेज में इंसान कंपैरेटिवली एडवांस हो गया था, लेकिन अब हजारों लाखों साल पहले जब उसका ट्रेस वहां पर मिला तो उसको होमोसेपियंस ना कह के उसको क्या कह दिया गया, होमोसेपियंस की एक स्पीसीज कह दिया गया। ठीक है, क्लियर है। तो सबसे ज्यादा वाइडली डिस्ट्रीब्यूटेड जो है वो होमो हाइडलबर्जेंसिस है। ठीक है, अच्छा, they are found in different parts of Africa, Asia and Europe. तो कहां से इनके एविडेंसेस मिल रहे हैं हमें? अफ्रीका, एशिया और यूरोप से इनके हमें एविडेंसेस मिल रहे हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। Write any two differences between Australopithecus and Homo. तो फिर वही लगभग हमने डिस्कस कर लिया था अभी यही, ठीक है, लेकिन एक बार ताकि जैसा मैंने कहा कि क्वेश्चंस इतने सारे सिमिलर और थोड़ा सा एक कहें कि ओवरलैप होते हुए टाइप के क्वेश्चंस हम डिस्कस करेंगे ताकि लगभग लगभग इतना रिपीटेशन हो जाए कि आपको वो चीजें क्लियर हो जाएं। Australopithecus and Homo are different from each other on account of the following reasons. ठीक है, ये ऑस्ट्रेलोपिथेकस और होमो ये किस तरीके से अलग अलग हैं? दो बातों पर अलग अलग हैं। पहला, ऑस्ट्रेलोपिथेकस जो कि कहां से आ रहा है? होमिनिडी से आ रहा है, ठीक है, उसका ब्रेन कंपैरेटिवली छोटा है, उसका ब्रेन का साइज कंपैरेटिवली छोटा है, ठीक है, कंपेयर टू होमो, क्योंकि होमो को आपने क्या कह दिया? वाइस मैन कह दिया, बुद्धिमान आदमी कह दिया। और बुद्धिमान आदमी का दिमाग ज्यादा बड़ा होगा या बंदर के पास वाली स्पीसीज का ज्यादा बड़ा होगा? तो ऑस्ट्रेलोपिथेकस, अब देखिए बहुत कॉमन सी चीज है, हर एडवांस स्पीसीज जो आप कहेंगे, जैसे अगर दो स्पीसीज की तुलना हो रही है यहाँ पे ऑस्ट्रेलोपिथेकस ऑस्ट्रेलोपिथेकस और होमो की, तो Homo are more close to Homo sapiens, Australopithecus are more close to their precursor, पूर्ववर्ती। अब यहीं पर अगर आप ऑस्ट्रेलोपिथेकस और मैं कह दूं होमिनॉइड्स का कंपैरिजन करेंगे तो hominoids are more closer to their precursors and Australopithecus are more closer to their advanced species और you can say Homo sapiens, ठीक है, या होमो इरेक्टस। तो हमेशा कंपैरिजन में ये देखा जाएगा कि कौन सी स्पीसीज किसके ज्यादा पास है। तो यहां पर ऑस्ट्रेलोपिथेकस अपने प्रिकर्सर की तरफ ज्यादा है और होमो क्या है, मॉडर्न इंसान की तरफ ज्यादा है। तो ब्रेन साइज जो है क्या हो रहा था, धीरे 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 बड़ा होता जा रहा था ना, पहले ब्रेन साइज बहुत छोटा था। तो अभी आप अब होमिनॉइड्स के कंपैरिजन में बात करेंगे तो यहाँ पे वही आ जाएगा कि ऑस्ट्रेलोपिथेकस का ब्रेन कंपैरेटिवली लार्जर है, ठीक है, क्योंकि कंपैरिजन किससे हो रहा है, अपने प्रिकर्सर से हो रहा है, ठीक है, या उसके प्रिकर्सर से हो रहा है, मींस टू से। तो Australopithecus has a smaller brain as compared to Homo. दूसरा, ऑस्ट्रेलोपिथेकस हैज हैवियर जॉ, जबड़ा इनका कंपैरेटिवली भारी होता था, एंड लार्जर टीथ, इनके दांत भी कंपैरेटिवली भारी होते थे। क्यों? प्रिकर्सर की तरफ ज्यादा है अपने, ठीक है, एज कंपेयर टू होमो, जिनका जबड़ा कंपैरेटिवली छोटा होता था एंड टीथ भी छोटे होते थे, दांत भी छोटे होते थे। तो इनका जो जॉ साइज है वो धीरे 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 छोटा होता जा रहा, दांत भी छोटे होते जा रहे हैं, तो आपकी तरह के सुंदर दांत हो जाएंगे कुछ दिनों बाद इनके, ठीक है, because they are you can say advancing towards the Homo sapiens, ठीक है, they are more closer towards the Homo sapiens. <clears throat> तो चलिए आगे बढ़ते हैं। Who were primates? Primates कौन थे भाई? When did they come into existence? अभी अस्तित्व में कब आए? तो प्राइमेट्स कौन थे और अस्तित्व में कब आए? तो प्राइमेट सब ग्रुप है किसका? एक बड़े ग्रुप का, ठीक है। जैसे मैं कह दूं मैमल्स कौन है, तो मैमल्स आर बेसिकली एनिमल्स। अब एनिमल्स में मैमल्स, अब मैमल्स में प्राइमेट्स, ठीक है। तो इस तरीके से एक बड़े ग्रुप का सब ग्रुप, तो एनिमल्स का सब ग्रुप मैमल्स हो गया, मैमल्स का सब ग्रुप प्राइमेट्स हो गए। तो आप एनिमल ही हैं, ठीक है, man is a social animal, और आपकी कैटेगरी के बहुत सारे लोग हैं, बंदर भी आपकी कैटेगरी में आ जाते हैं, ठीक है। वेल, वेल का नाम सुना होगा, वो भी मैमल है। जितने सारे एनिमल्स आ, <clears throat> अपने नवजात शिशुओं को ब्रेस्ट फीडिंग करवाते हैं, दूध पिलाते हैं, वो मैमल्स कहलाते हैं। उनमें मैमरी ग्लैंड्स होती है, बॉडी टेम्परेचर रेगुलेट करने की कैपेसिटी होती है, बॉडी में हेयर्स होते हैं। ये सारे एनिमल्स क्या होते हैं? मैमल्स कहलाते हैं। तो प्राइमेट्स मैमल्स का एक क्या है? सब ग्रुप है, जैसे कि मंकीज, एप्स और इंसान भी इसमें आते हैं। दूसरा सेक्शन है इस क्वेश्चन का, when did they come into existence? तो कब आए ये अस्तित्व में? तो जब अर्थ की क्लाइमेटिक कंडीशंस चेंज हो रही हैं, उन क्लाइमेटिक कंडीशंस में अब ग्रेजुअली क्या हो रहा है? पैटर्न चेंज हो रहा है एनिमल्स का, पेड़ से जमीन में आने, जमीन से पेड़, यानी कि धीरे धीरे उनका जो सेटलमेंट है जहां पे वो रह रहे हैं वहां पर चेंजेस आ रहे हैं। तो लगभग 36 मिलियन ईयर बैक, लगभग 36 मिलियन ईयर्स बैक हमें एग्जिस्टेंस मिलता है प्राइमेट्स का, यानी मैमल्स से क्या हुआ, प्राइमेट्स की एक सब कैटेगरी डेवलप होनी शुरू हो जाएगी, और आगे फिर इसी प्राइमेट से क्या होगा, होमिनॉइड, होमिनॉइड से होमिनिडी, ठीक है, इस तरीके से सब ग्रुप और डेवलप होते चले जाएंगे। क्लियर है? और इंसान के बनने की प्रोसेस शुरू हो जाएगी। <clears throat> चलिए आगे बढ़।
चलिए question number twenty, write any two evidences to show that hominids originated in Africa. आपको दो प्रमाण देने हैं, ये प्रश्न हमने शायद अभी डिस्कस कर लिया है, तो रिपीट हो रहा है ये क्वेश्चन। आपको दो एविडेंसेस देने हैं, दो ऐसे प्रूफ देने हैं, प्रमाण देने हैं जो ये प्रूफ करें कि अफ्रीका से ही होमिनिड्स की ओरिजिन हुई है। हमने पहले डिस्कस कर लिया है कि अफ्रीकन मंकीज के साथ इनकी समानता है, सिमिलैरिटी है, इसलिए ऐसा हो रहा है। तो इसलिए चलिए डायरेक्ट जंप करते हैं हम क्वेश्चन नंबर 21 पे। What is meant by Australopithecus? Why are the earliest human called so? Australopithecus से आपका क्या आशय है, क्या मतलब है, और इसका ये नाम क्यों पड़ा, यानी ऐसा हम क्यों कहते हैं? पूरे जो आपका प्रिकर्सर था, पूरा प्रिकर्सर जो है, उस प्रिकर्सर की सीरीज में ऑस्ट्रेलोपिथेकस आता है, और ऑस्ट्रेलोपिथेकस जो है इसका नाम ऑस्ट्रेलोपिथेकस क्यों पड़ा, तो आपको ये बताना है। Word Australopithecus has been originated from two words, दो शब्दों से मिलकर ऑस्ट्रेलोपिथेकस बनता है। पहला है ऑस्ट्रल, यह लैटिन भाषा का शब्द है। लैटिन, अभी अगला चैप्टर पढ़ेंगे आप, है ना, तो उसमें लैटिन बहुत आएगी, लैटिन और ग्रीक। चलिए, तो लैटिन भाषा का शब्द है ऑस्ट्रल, जिसका मतलब होता है सदर्न, दक्षिण, और ग्रीक भाषा का शब्द है पिथेकस, जिसका मतलब होता है एप्स, कपि, बंदरों की एक प्रजाति, श्रेणी, कैटेगरी, ठीक है, यानी दक्षिण में पाया जाने वाला कपि या बंदर। तो hence the word means southern ape, यानी दक्षिण के मंकी, ठीक है। पुराना जो प्रिकर्सर ह्यूमन बीइंग है, इसका नाम इसलिए है, ठीक है, क्योंकि पुराने इंसानों के साथ इसकी समानता होती है। तो ऑस्ट्रेलोपिथेकस का जब आपको एविडेंस मिला तो इसका नाम ऑस्ट्रेलोपिथेकस हमने इसलिए रखा क्योंकि इसकी जो रिसेम्बलेंस थी, इसकी जो समानता थी, वो क्या थी, पुराने एप्स के साथ थी, ठीक है। The earliest human is called so, पुराने इंसान को इसलिए ऑस्ट्रेलोपिथेकस कहा जाता है because he resembles them. Australopithecus की समानता क्या है, उसके साथ है, ठीक है, पुराने कपियों के साथ में है, ठीक है। होपफुली आपको ये समझ में आ गया है। आगे बढ़ते हैं हम। When and where the traces of earliest Australopithecus found? तो ऑस्ट्रेलोपिथेकस अभी मतलब समझा हमने शब्द का, अब कब और कहां पर हमें ट्रेसेस मिलते हैं, एविडेंसेस मिलते हैं सबसे पुराने अर्लीस्ट ऑस्ट्रेलोपिथेकस के, यानी पहले से पहला, पुराना से पुराना, प्राचीन से प्राचीन ऑस्ट्रेलोपिथेकस आपको कब मिला, कहां मिला? The traces of earliest Australopithecus were found from Olduvai Gorge by Mary and Louis Leakey on 17 July 1959. याद है आपको वो कहानी मैरी और लुइस लिकी की, जब मैंने आपको स्टोरी ऑफ ह्यूमन एवोल्यूशन सुनाया था, तो स्टोरी ऑफ ह्यूमन एवोल्यूशन में मैंने आपको उससे डिस्कस किया था कि ओल्डुवाई गॉर्ज में एक्सकेवेशन चल रहे थे, ठीक है। मैरी और लुइस लिकी ये कपल है बेचारे, है ना, 40 साल अपने जिंदगी के इन्होंने उस ओल्डुवाई गॉर्ज में दे दिए थे। और उस सुबह सुबह जिस सुबह ऑस्ट्रेलोपिथेकस का एविडेंस मिला था, उसकी खोपड़ी मिली थी इन्हें, उस सुबह क्या किया था, आ, लुइस बेचारा नहीं गया था, उसकी तबीयत खराब थी, लुइस का सरदर्द कर रहा था और वो वहीं रुक गया था। तो उसने अपना मेमोर लिखा है, है ना, उसमें लिखा है उसने कि उस सुबह जब मैं सो के उठा मेरा सर भारी था, मैं एक्सकेवेशंस में नहीं गया, ठीक है, वापस मैं अपने कैंप में रुक गया और सो गया। फिर कुछ देर बाद जो है वो रेंज रोवर के रुकने की आवाज़ सुनाई दी, है ना, तेज़ी से गाड़ी आके रुकती है और वो उस शोर से उठता है अचानक से और मैरी भागती हुई आती है, है ना, कहती है वी गॉट हिम, है ना, हमने उसे पा लिया। किसको? ऑस्ट्रेलोपिथेकस को। तो इस तरह से ऑस्ट्रेलोपिथेकस का एविडेंस जो है वो आपको मिलता है। चलिए, तो मैरी और लुई की कहानी यहाँ पर हमने डिस्कस करी थी। आगे बढ़ते हैं। How did early man obtain his food? तो ये तो आप ही बता सकते हैं, बहुत सिंपल सा आंसर है इसका। पुराना जो इंसान था, अर्ली मैन, आदि मानव, अपना खाना कैसे अरेंज करता था, कैसे उसकी व्यवस्था करता था? Early man obtain his food by gathering, इकट्ठा करता था यहां वहां से, ठीक है। नेचुरल जो फूड ईडेबल आइटम्स हैं उनको वो इकट्ठा करता था, ठीक है। बेरीज इकट्ठा करता था, नट्स इकट्ठा करता था, रूट्स इकट्ठी करता था, ट्यूबर्स इकट्ठा करता था, ठीक है। और हंटिंग एंड फिशिंग। अब जब कुछ नहीं मिला, मान लीजिए निकल के गया गुफा से अपने और देखा कि यार कोई फल गिरा ही नहीं है आज, कोई जड़ भी सामने नहीं आई, तो अब एक काम करते हैं, भूख तो बहुत जोर से लगी हुई है, किसी को निपटा देते हैं, ठीक है। तो हंटिंग यानी कि किसी जानवर को हंट किया उसने, और फिर अब किसी दिन मूड नहीं है तो फिर चलो आज मछली पकड़ते हैं, है ना। तो फिशिंग है, these were the three activities, ये तीन ऐसी एक्टिविटीज थी जिनके थ्रू अपने आप को वो क्या करते थे, फीड करते थे, भोजन अपना प्राप्त करते थे। चलो क्वेश्चन 24 पे चलते हैं। व्हेन डिड हंटिंग बिगिन? शिकार शुरू कब हुआ? शिकार की एक्टिविटी, हंटिंग एक्टिविटी कब शुरू हुई? From where do we get its earliest evidences? और कौन सी जगह है जहां से हमें इसके प्राचीनतम साक्ष्य मिलते हैं, अर्लीस्ट एविडेंसेस मिलते हैं? सबसे पहला एविडेंस मतलब कहने का वो, या पुराने से पुराने एविडेंसेस हमें कहां मिलते हैं जो ये बता सकें कि हंटिंग एक्टिविटीज होती थी। Hunting began around 5 lakh years ago. तो लगभग 5 लाख साल पहले आपको शिकार के एविडेंसेस मिलने शुरू हो जाते हैं। अब हमारे पास अर्लीस्ट जो एविडेंसेस हैं वो कहां से हैं? सदर्न इंग्लैंड में बॉक्स ग्रोव, भूल गए आप, वहां पे प्लांट हंटिंग के भी अभी साक्ष्य मिलने वाले हैं आपको, ठीक है, स्पेन वगैरह से। तो बॉक्स ग्रोव सदर्न इंग्लैंड जो है वहां पर हमें हंटिंग के अर्लीस्ट एविडेंसेस मिलते हैं। मतलब हंटिंग करता था और बहुत पहले से, लेकिन उसके एविडेंसेस हमें उतने एक्यूरेट नहीं मिलते हैं। और ये वो जगह है जहां पर हमें क्लियर एविडेंसेस मिल जाते हैं। बॉक्स ग्रोव नाम की जगह है सदर्न इंग्लैंड में। क्लियर है? होपफुली आपको समझ में आ गया क्वेश्चन का आंसर। <clears throat> Where is Dolni Věstonice, why is it famous for? ठीक है, तो डोलनी वेस्टोनिक क्यों फेमस है और ये कहां पर है? तो ये चेक रिपब्लिक में है और ये फेमस है हंटिंग साइट्स के लिए। तो मैंने कहा ना अभी बहुत सारी आपको हंटिंग साइट्स और मिल जाने वाली हैं। तो डोलनी वेस्टोनिक जो है ये चेक रिपब्लिक में एक जगह है जहां पर भी हमें अभी प्लान्ड हंटिंग के जो है वो साक्ष्य मिलने वाले हैं, एविडेंसेस मिलने वाले हैं। ठीक है, यहाँ पे बोन्स आपको मिलने वाली हैं एक्चुअल में। ठीक है, और अभी इसी के आसपास आपको केव्स मिलने वाली हैं जहां पर आपको पेंटिंग भी की गई है। तो ये माना गया कि हो सकता है क्या था, अपना एक्सप्रेशन किया उन्होंने, ठीक है, हंटिंग करने के बाद जो हंटिंग एक्टिविटी थी उसको एक्सप्रेस किया in form of paintings, diagrams. ठीक है, तो डोलनी वेस्टोनिक कहाँ है? चेक रिपब्लिक में है और ये फेमस है अपने हंटिंग साइट्स के लिए, यहां पर हंटिंग के एविडेंसेस मिलते हैं। What are artifacts? Artifacts क्या होते हैं? आपको बताया गया था आर्टिफैक्ट्स क्या होते हैं। बहुत सिंपल सी चीज है, मैन मेड ऑब्जेक्ट्स, कोई भी इंसान के द्वारा बनाई गई वस्तु, मैन मेड ऑब्जेक्ट्स जो होता है उसको आप क्या कह सकते हैं? आर्टिफैक्ट्स कहते हैं। इसमें वो सारी चीजें इंक्लूड होंगी जो मैन मेड होंगी, ह्यूमन मेड होंगी। Several kinds of artifacts are found, for example tools, ढेर सारे स्टोन टूल्स मिले हैं आपको। अब ये जो सारे स्टोन टूल्स मिले हैं डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के, चाहे वो फ्लेक्स हो, चाहे वो स्पीयर थ्रोअर हो, चाहे वो हैंड एक्स हो, ये सारे टूल्स क्या हैं? They can come under artifacts. Paintings, wall painting की गई है, केव पेंटिंग की गई है, पेट्रोग्लिफ्स आपको याद होगा, ठीक है, यानी दीवार पे या तो सिंपल कलर्ड पेंटिंग है ब्लड कलर का इस्तेमाल करके, या फिर इनग्रेव किया गया है वहां पे, तो वो सारा क्या है? आर्टिफैक्ट है। यानी वो सारी चीजें जो मैन मेड हैं, स्कल्पचर, कुछ मूर्ति की तरह की संरचनाएं भी आपको मिली हैं, तो ये सारा कुछ आर्टिफैक्ट्स है। यानी हर वो चीज जो इंसान ने उस समय बनाई, ऑब्जेक्ट्स बनाए, ठीक है, और इसमें आपके टूल्स आते हैं, पेंटिंग्स आती हैं, स्कल्पचर्स आते हैं। When were the caves and open air sites begin to be used? गुफा और खुली जगहें, ओपन एयर साइट्स कब इंसान ने इस्तेमाल करना शुरू किया? From where do we get its evidences? और हमें इसके प्रमाण कहां से मिलते हैं? तो गुफाएं और ओपन एयर साइट्स, ये दो टेम्परेरी शेल्टर्स कह सकते हैं आप, इंसान इस्तेमाल करता था अपने रहने के लिए, ठीक है। जब एक्सट्रीम क्लाइमेटिक कंडीशंस होंगी तो उस दौरान केव का इस्तेमाल करेगा, ऑब्वियस सी बात है, ठीक है। और जब कंडीशंस कंपैरेटिवली मॉडरेट होती थी तो वो ओपन एयर साइट्स में रहता था, ठीक है। अब हमें यहाँ जो है वो एविडेंसेस कहाँ कहाँ से मिलते हैं, तो सबसे पहले हम वो टाइम ट्रेस कर लेते हैं जहां से हमें एविडेंसेस मिलते हैं। तो cave and open air site begin to be used around between four lakh and one lakh twenty five thousand years ago. तो लगभग चार लाख से एक लाख पच्चीस हजार साल के बीच में का जो टाइम पीरियड है, ये जो स्पैन है, टाइम स्पैन है, इस दौरान क्या हुआ, इंसान गुफाओं में और ओपन एयर साइट्स में रहता था। क्लियर है? अब इसके एविडेंसेस भी हैं हमारे पास। तो we get evidences of such sites from Lazaret cave in southern France. Lazaret cave याद होगी, अभी और एक आध केव आने वाली है, बहुत इंटरेस्टिंग सी केव, आपको याद होगा वो जो आ, घास फूस से बनी हुई छोटी सी झोपड़ी बनाई थी इंसान ने, ठीक है ना, <clears throat> वो भी आने वाली है, उसका जिक्र भी। तो लजारेत केव याद रखना है यहां पर। When where, तो बहुत सिंपल सा आंसर है, साढ़े चार से one lakh twenty five thousand years है ना, बिटवीन this time phase. और कहां से एविडेंसेस मिलते हैं, लजारेत केव से इसके एविडेंसेस मिलते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। What are the advantage of living in caves, ठीक है। तो आपको अब ये जो क्वेश्चन है, ठीक है ना, <clears throat> इस क्वेश्चन का बड़ा सिंपल सा आंसर है कि आपको गुफा में रहना क्यों है, क्या एडवांटेज है गुफा में रहने का, ठीक है। गुफा में रहने का जो एडवांटेज है वो सिंपल सी चीज़ है, प्रोटेक्शन, ठीक है, प्रोटेक्शन फ्रॉम सीवियर कोल्ड। मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया कि जब एक्सट्रीम क्लाइमेटिक कंडीशंस होती थी तो इन एक्सट्रीम क्लाइमेटिक कंडीशंस से बचने के लिए क्या करता था इंसान, केव्स का सहारा लेता था, चाहे वो कोल्ड हो चाहे वो एक्सट्रीम हीट भी हो, ठीक है। तो उन दोनों दौरान, उन दोनों समयों के दौरान एक्सट्रीम क्लाइमेट कंडीशन में वो जो है वो गुफाओं का प्रयोग करता था। तो it helped in protecting man from severe cold, specially cold जो है उसके दौरान बॉडी को हीट चाहिए थोड़ा सा, और केव्स एक ऐसी जगह होती थी जहां पर वो वार्मनेस भी मिलती थी उनको as per the external climatic conditions. और अगर एक्सटर्नल कंडीशन में, एक्सटर्नल क्लाइमेटिक कंडीशंस में ज़्यादा वार्मनेस है, ज़्यादा हॉट है क्लाइमेट, तो कंपेरेटिवली केव्स ठंडा भी रखती थी। तो it also protected them from the predators. अब आप तो हंटिंग करने निकल रहे हो, कभी आपकी ही हंटिंग हो जाए तो भी वो रिस्क है, है ना, यानी आपको अपनी जान भी बचानी है। तो इट इज ऑल्सो प्रोटेक्टेड। जो गुफा होती थी वो सुरक्षा देती थी आपको शिकारी जानवरों से, खतरनाक जानवरों से। It also protected them from the danger of wild animals, ठीक है, <clears throat> सिमिलर चीज है लगभग, ठीक है। तो जो प्रेडेटर्स हैं, जो शिकारी हैं, जंगली जानवर हैं, इनका खतरा रहता था, इसलिए भी वो केव का इस्तेमाल करते थे या गुफाओं का इस्तेमाल करते थे। चलिए तो आगे बढ़ते हैं हम।
From where do we find the pieces of baked clay and burnt bone along with stone tools? यानी किस जगह से, फ्रॉम वेयर, कहां से हमें प्राप्त होता है क्या, पीसेस ऑफ बेक्ड क्ले, जली हुई मिट्टी, या हम कहें थोड़ा सा बेक्ड क्ले, ठीक है, मिट्टी जो है वो कंपैरेटिवली थोड़ा सा हीटेड है, बर्न्ड है, ठीक है, एंड बर्न्ड बोन, और जली हुई हड्डियां भी मिली हुई, और साथ में स्टोन टूल्स। तो कौन सी वो जगह है? <clears throat> हमें शिजवांजा, केनिया, ठीक है, और स्वार्थक्रांस, ये वो जगह हैं जहां से हमें क्या मिलता है, pieces of baked clay and burn bones. और ये कितने टाइम पहले मिला है आपको, 1.4 टू 1 मिलियन ईयर एगो, यानी this is the time period और this is the time span जिसके बीच में आपको बर्न बोन्स के, जली हुई थोड़ी बहुत हड्डियों के एविडेंसेस मिलते हैं। बेक्ड क्ले, ठीक है, ईंट देखी होगी आपने जो घरों के बनने में इस्तेमाल होती है, ईंट कैसी है, बेक्ड क्ले का एग्जाम्पल एक तरीके से। जब मिट्टी को आप अच्छे से सुखा देंगे तो ईंट पहले क्या होता है, मिट्टी से जब बनती है तो कच्ची रहती है, है ना, रॉ बेक्ड ब्रिक जो होती है, फिर बाद में उसको आप क्या करते हैं, बहुत अच्छे से जलाते हैं एक तरीके से, बर्न करते हैं उसको, बेक करते हैं उसको, ठीक है, और फिर वो सॉलिडिफाई होता है, मजबूत हो जाता है, ठीक है। तो कुछ वैसा ही जस्ट मैं रिलेट करने की कोशिश कर रहा हूँ। तो बेक्ड क्ले है ना, सिकी हुई मिट्टी एक तरीके से, तो वो तीन जगहों से मिलती है, सोनांजा और <clears throat> Kenya और स्वार्थक्रांस। तो ये तीन प्लेसेस हैं, इनके नाम ध्यान रखना, थोड़े अजीब जरूर हैं, लेकिन एक दो बार प्रैक्टिस करेंगे तो वो नाम आपको याद हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। How did the discovery of the fire help early man? आग की खोज ने आदि मानव को कैसे मदद की, ठीक है, किन किन तरीकों से मदद की। So the discovery of fire help early man in different ways, following ways, निम्नलिखित तरीकों से, अलग अलग तरीकों से हेल्प की। तो जैसे ही आग का आविष्कार हो गया होगा, यहाँ पे तो दो लिखे हैं, बहुत सारे कारण गिनाए जा सकते हैं। आग की discovery was considered as the revolution in the life of early man. आदि मानव के जीवन में क्रांतिकारी घटना थी आग का खोज होना, ठीक है। तो it helped him cook his food. अब पहली बार जब कभी आग के कांटेक्ट में खाना आया होगा इंसान का, और उसके बाद जब आग से निकाल के उसने भोजन किया होगा, अपना खाना खाया होगा, फॉर एग्जाम्पल वो रोस्टेड सीड्स ही क्यों ना रहे हों, चाहे वो रोस्टेड मीट ही क्यों ना रहा हो, कोई भी खाने का हिस्सा हो सकता है आग के कांटेक्ट में आया होगा, और जब आग से बचा के इंसान ने उसे खाया होगा तो उसे टेस्टी लगा होगा। इस तरीके से उसे लगा होगा कि अगर खाने को आग के कांटेक्ट में थोड़ी देर रखा जाए तो क्या होता है, वो और टेस्टी हो जाता है। तो इस तरीके से उसने कुकिंग की एक्टिविटी शुरू की, है ना। It helped him protect from the danger of wild animal. अब इसके साथ उसने ये भी देखा कि जहां आग रहती है वहां पर दूसरे जंगली जानवर नहीं आते हैं। इसका मतलब क्यों ना इस आग को कंट्रोल करके इसका यूज करना शुरू कर दिया जाए और अपने आप को सेफ रखा जाए। तो इस तरीके से उस आग ने इंसान को प्रोटेक्ट करने में भी हेल्प की। तो ये दो इंपॉर्टेंट जो है वो हेल्प करी आग ने। <clears throat> From where do we get the earliest evidence of evidence for making and use of stone tools? Who were earliest tool makers? बड़ा इजी सा क्वेश्चन है। आपको कहां, फ्रॉम वेयर, कहां से हमें प्राप्त होता है पुराने से पुराना प्रमाण, काहे का, बनाने का और उपयोग करने का, किस चीज का, स्टोन टूल्स का। यानी स्टोन टूल्स को बनाने और उसको इस्तेमाल करने के पुराने से पुराने एविडेंसेस कहां से मिलते हैं, और पुराने जो अर्लीस्ट टूल मेकर्स थे वो कौन थे। बहुत अच्छे से अभी कम से कम दो तीन क्वेश्चन ऐसे थे जिसमें वो जिक्र आया है, ठीक है। So we get the earliest evidences for making and use of stone tools from two sites, दो साइट्स हैं, एथियोपिया और केन्या अफ्रीका में, है ना। यहां पर हमें एविडेंसेस मिलते हैं अर्लीस्ट टूल मेकिंग के और यूजेस के। क्लियर है। अच्छा, ऑस्ट्रेलोपिथेकस था जिसने सबसे पहले सिंपलेस्ट टूल बनाने शुरू किए। आप होमो हैबिलिस में कंफ्यूज मत होइएगा कि होमो हैबिलिस टूल मेकर इंसान कहलाता है। होमो हैबिलिस डेवलप्ड टूल बनाता था कंपैरेटिवली, पॉलिश्ड टूल या टूल्स, यानी मैं कह दूं कि टूल्स को उसने प्रॉपरली शेप देना शुरू कर दिया था, तो इसलिए उसको टूल मेकर इंसान कहते हैं। लेकिन अगर आपसे कभी पूछा जाता है who were earliest tool maker, अगर यहां पे सिंपली ये होता कि who was the tool maker, ठीक है, तो शायद आप होमो हैबिलिस का नाम आसानी से ले सकते थे, बट यहां पर अर्लीस्ट टूल मेकर की बात की जा रही है, इसलिए ऑस्ट्रेलोपिथेकस वर द फर्स्ट और अर्लीस्ट टूल मेकर, ठीक है। तो स्टोन टूल मेकर एक्चुअली पत्थर के टूल बनाने वाले, ये इंपॉर्टेंट चीज है, पत्थर के टूल बनाने वाले। धीरे धीरे यहाँ पर लकड़ी भी इस्तेमाल होने लग जाएगी, वुडन स्ट्रक्चर भी इस्तेमाल होने लग जाएगा, जो होमो हैबिलिस को बहुत अच्छे से आता है। टेक्निकली वो स्टोन, स्टोन टूल बनाने में माहिर था, ठीक है। बट ऑस्ट्रेलोपिथेकस जो थे वो पहले थे, अर्लीस्ट थे जिन्होंने स्टोन टूल बनाने शुरू किए एक्चुअल में, या मैं कह दूं कि स्टोन टूल का एक्चुअल में अच्छे से इस्तेमाल करना शुरू कर दिया था, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। How do we notice the improvement in the technique for making tools for hunting wild animal? When did such changes occur? How do we notice, हम ये कैसे नोटिस करते हैं, हम ये कैसे ध्यान करते हैं, ठीक है, कौन क्या चीजों को, इंप्रूवमेंट यानी कुछ पॉजिटिव इंप्रूवमेंट हुए हों, ठीक है, किसमें, टेक्निक्स में, वो शैली में, किस चीज की, टूल बनाने की, है ना, जिससे जंगली जानवरों का शिकार किया जा सके। तो हमें कैसे पता चलता है कि जानवरों को शिकार करने की जो, जंगली जानवरों का शिकार करने के लिए जो टूल्स बनाने की टेक्निक्स थी उसमें इंप्रूवमेंट्स हुए थे, ठीक है। And when did such changes occur, और ये परिवर्तन कब हुए एक्चुअल में। So with the use of stone tools like spear throwers, मैंने अभी इसका नाम लिया था, तो स्पीयर थ्रोवर्स एक तरीके का टूल होता था, ठीक है। Bow and the arrows, we notice the improvement in technique for making tools. अब क्या होता था, <clears throat> अभी तक आप ऐसे टूल्स बनाते थे जिन टूल्स को आप क्या करते थे, होल्ड करते थे, क्लियर है? अब इन टूल्स को आप होल्ड करते थे, इसमें से कुछ ऐसे थे जिनको आप थ्रो भी कर सकते थे, लेकिन ये इतने इफेक्टिव नहीं होते थे। ज्यादातर टूल्स आपको हैंड होल्ड करके रखने होते थे। लेकिन ये वो टाइम पीरियड आ रहा है अब जब टूल बनाने में कंपेरेटिवली इंप्रूवमेंट्स हुए, ज्यादा अच्छे इंप्रूवमेंट्स हुए। अब होता क्या था कि आपके पास क्या होता था, ऐसे कुछ इंस्ट्रूमेंट्स होते थे जिन इंस्ट्रूमेंट के एक सिरे पर आप क्या होता था, स्पेयर लगा सकते थे, ठीक है। अब उस स्पेयर को आप जो है फेंकोगे, ये स्पेयर थ्रोअर कहलाता था। अब जब आप उसको फेंकोगे तो ये जो स्पेयर है वो किसी भी जानवर को जाके लगेगा और इस तरीके से उसका शिकार करना आसान हो जाएगा। फिर धनुष और तीर का भी, बो और एरो का भी इस्तेमाल किया। तो अब आप समझ सकते हैं कि टूल बनाने की लगभग पीक टाइम फेज आ रही है, या मैं कह दूं कि स्किल जो है वो लगभग अपने डेवलपमेंट के पीक की तरफ जा रही है, ठीक है। चलो, Such changes occurred around 35,000 years ago. ज्यादा पुराना नहीं है ये, लगभग 35,000 साल पहले हमें एविडेंसेस मिलने शुरू होते हैं जब इंसान इस तरीके के एडवांस स्पेयर थ्रोअर और बो और एरो जैसे जो टूल्स हैं उनको बना रहा है। क्लियर है? तो टूल बनाने की जो टेक्निक है उसमें हमें ये पता चलता है कि एडवांसमेंट हुए जब हमें इस तरीके के टूल्स मिले। किस तरीके के? स्पेयर थ्रोअर और बो एंड एरो। क्लियर है? अच्छा, <clears throat> साथ साथ ये टेक्निक लगभग हमें पैंतीस हजार साल पुराने के आसपास दिखती है, यानी इसी के आसपास हमें ये टूल्स के एविडेंसेस मिलते हैं। इसके पहले वाला देख लिया ना हमने, हाँ चलिए आगे बढ़ते हैं। तो when did spoken language emerge? बोलने वाली भाषा, स्पोकन लैंग्वेज जो है वो कब इमर्ज हुई, कब उसका इमरजेंस हुआ, उत्पत्ति कब हुई उसकी? So spoken language emerge as early as two million years back, ठीक है। Its emergence has been seen closely connected with art. अब आपको पता है कि लगभग लाखों साल पहले से इंसान क्या करता था, अपनी जो इमोशंस हैं, अपने जो एक्सप्रेशंस हैं या अपनी जो बातें हैं, है ना, उनको एक्सप्रेस तो करता था। अब ये एक्सप्रेशन कैसा होता था? ये expression actually non verbal type का होता था, ठीक है। नॉन वर्बल से वर्बल आने में बहुत समय लगेगा, ठीक है, हालांकि अभी वर्बल नहीं है, तो <clears throat> स्पोकन के फॉर्म में स्पेशली डेवलप होने में तो और ज़्यादा टाइम लगेगा, टू मिलियन ईयर्स एगो लग रहे हैं। तो आपको बहुत सारे आर्ट्स मिलने वाले हैं, जैसे पेंटिंग्स, वॉल पेंटिंग्स की जा रही हैं। ये पेंटिंग्स या वॉल पेंटिंग्स क्या है, एक तरीके से एक मीडियम है अपनी बातों को एक्सप्रेस करने का, ठीक है। तो जो लैंग्वेज का इमरजेंस है उसको कहाँ से कनेक्ट किया जा सकता है, आर्ट से कनेक्ट किया जा सकता है। यानी धीरे धीरे जब चीज़ों को आर्ट के फॉर्म में एक्सप्रेस करना शुरू किया इंसान ने, तो वहां से इमरजेंस होता है। और ग्रेजुअली फिर क्या हुआ, नॉन वर्बल और फिर वर्बल कम्युनिकेशन की तरफ या एक्सप्रेशन की तरफ आगे बढ़ेगा, ठीक है।
Where is Altamira cave site? Who brought these caves into notice and when? तो मैं आ गया ना उसी केव पे जिसकी अभी जस्ट कुछ देर पहले मैं चर्चा कर रहा था। तो अल्तामीरा की केव साइट कहां पर है, ठीक है, और किसने इन अल्तामीरा की केव्स को नोटिस किया था। अभी कुछ दिन पहले ही जब हम स्टोरी ऑफ ह्यूमन एवोल्यूशन का सेकंड पार्ट डिस्कस कर रहे थे, उस दौरान हमने बातें करी थी, ठीक है, कि स्पेन में एक गुफा मिलेगी आपको जिसका नाम है अल्तमीरा केव। तो गुफा जो है, केव साइट जो है, ये कहाँ है? स्पेन में है। अब यहां पर क्या था, यहां पर क्या था कि एक पर्टिकुलर पर्सन है मर्सेलेनो। अब मर्सेलेनो यहां पर क्या है, एक्सकेवेशंस कर रहे थे, खुदाई का काम कर रहे थे। तो मर्सेलेनो जो है वो काफी दिनों से वहां पर ऑलरेडी एक्सकेवेशन का काम कर रहे थे, लेकिन एक पर्टिकुलर चीज थी जिस पर उनका ध्यान नहीं गया था। अब हुआ ये कि उनकी बेटी है मारिया, तो अल्तमीरा की गुफा में आती है कौन, मारिया, एक बार घूमने के लिए, ठीक है। ये लगभग नवंबर 1879 का इंसिडेंट है। अब वो मारिया क्या करती है कि ऊपर वॉल पे जो केव होती है, उस केव की ऊपर वॉल पे उसका अचानक से ध्यान जाता है। अब जब वो ध्यान जाता है तो देखती है और अपने फादर को वो इंडिकेट करके कहती है कि लुक there, है ना, आप देखो वहां पे, वहां पर एक बाइसन का इमेज, एक पेंटिंग बना हुआ था, एक पेस्ट से उसको कलर किया गया था उस बाइसन के इमेज को, ठीक है ना। <clears throat> तो वो जिक्र हमने किया था, वो कहानी हमने सुनी थी। तो चलिए यहाँ पर क्वेश्चन आपको कह रहा है कि कहां पर लोकेटेड है, तो स्पेन में लोकेटेड है। आंसर आपका होगा कि अल्तमीरा की केव साइट स्पेन में लोकेटेड है। और इनको सबसे पहले कौन ध्यान में लेके आए, सबसे पहले कौन नोटिस किया इनको, तो मर्सेलेनो सैंजी सोटोला, ये जो पर्सन है <clears throat> और उनकी बेटी मारिया, इन्होंने इसको सबसे पहले नोटिस किया कब, 1879 में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Name a few places where cave painting depicting the pictures of animals have been found. आपको कुछ ऐसी जगहों के नाम बताने हैं जहां पर ऐसी केव पेंटिंग मिली है, गुफाओं में ऐसी चित्रकारी मिली है, ऐसी चित्रकला मिली है जिनमें क्या हो रहा है, ये डिपिक्ट किया गया है, ये शो किया जा रहा है। डिपिक्शन मतलब प्रदर्शन करना, शो करना, ठीक है। द पिक्चर्स ऑफ एनिमल, जानवर, जानवरों के चित्र, ठीक है, जिन इमेजेस में, यानी आपको ऐसी जगह का नाम बताना है जहां पर केव पेंटिंग्स में जानवरों के चित्र जो है वो दिखाए जा रहे हैं, शो किए जा रहे हैं। The cave paintings depicting the pictures of animals such as bison, horses, deer, mammoths, lions, panthers, bear, owls, etcetera. तो ये अलग-अलग जंगली जानवर हैं, ठीक है, जिनकी पेंटिंग्स या इमेजेस हमें केव पेंटिंग से मिलती हैं। तो बहुत फेमस अभी हमने जस्ट डिस्कस की अल्तमीरा की केव कुछ सेकंड्स पहले, ठीक है। तो अल्तमीरा की केव स्पेन, बायसन का चित्र मिला आपको वहां पे। इसके अलावा शॉवे इन फ्रांस, तो ये दो जगह हैं फ्रांस में शॉवे और स्पेन में अल्तमीरा की गुफाएं, ये दो जगह हैं, ध्यान रखना है आपको, जहां पर एनिमल्स का डिपिक्शन हुआ है पेंटिंग्स में। ऐसी गुफाएं जहां पर चित्रकारी के दौरान जानवर आपको मिलते हैं या जानवरों की चित्रकारी की गई है। <clears throat> आगे बढ़ते हैं, चलिए। Define the concept of anthropology. बहुत इजी से क्वेश्चंस, बहुत इजी से क्वेश्चन आप देख रहे हैं, ठीक है। तो एंथ्रोपोलॉजी क्या होती है? एंथ्रोपोलॉजी एक्चुअल में दो वर्ड्स का कॉम्बिनेशन है, एंथ्रो और लॉजी, एंथ्रोपोलॉजी, ठीक है, मींस ह्यूमंस और स्टडी, ठीक है। सो ब्रांच ऑफ साइंस, विज्ञान की वह भाषा which deals with human culture, इंसान की संस्कृति का अध्ययन करती है, and evolutionary aspects of human biology, और इंसान के विकास के पैटर्न की स्टडी करती है, एवोल्यूशनरी प्रोसेस की स्टडी करती है, ठीक है। एवोल्यूशन क्या होता है? एवोल्यूशनरी वर्ड यानी विकास, तो ये एवोल्यूशन से आता है। एवोल्यूशन क्या होता है? एक बहुत स्लो चेंज, या मैं कहूं डेवलपमेंट का एक बहुत एक ऐसा एस्पेक्ट है जो बहुत सदियों में होता है, बहुत सालों में होता है, ठीक है, बहुत धीरे होता है, क्लियर है। <clears throat> लेकिन जब भी होता है तो मान लीजिए उसकी जो पुरानी स्पीसीज थी या पुराना फॉर्म था उससे वो कंप्लीटली अलग इवॉल्व हो जाता है। जैसे बंदर्स या प्राइमेट्स करोड़ों सालों में ह्यूमंस बन गए, तो प्राइमेट्स से जो ह्यूमंस बन गए, थोड़ा बड़ा लिख देता हूं ताकि आपको समझ में आए, तो प्राइमेट्स से जो ह्यूमंस बन गए ये एवोल्यूशन की प्रोसेस के द्वारा हुआ, इसे हम एवोल्यूशनरी प्रोसेस कहते हैं, ठीक है। डार्विन ने भी यही थ्योरी दी थी। तो एंथ्रोपोलॉजी ब्रांच है विज्ञान का जिसमें आप ह्यूमन कल्चर की स्टडी करते हैं प्लस ह्यूमन एवोल्यूशनरी प्रोसेस की स्टडी करते हैं, मनुष्य का जो विकासीय सिद्धांत है, उद्विकास है, एवोल्यूशन है, उसको स्टडी करते हैं। जो स्लो चेंज हुआ है, जिस चेंज की वजह से मॉडर्न ह्यूमन बीइंग्स एग्जिस्टेंस में आए हैं, उसकी स्टडी करते हैं। Who was James Woodburn, ठीक है, तो जेम्स वुडबर्न साहब कौन हैं? <clears throat> ये बहुत फेमस एंथ्रोपोलॉजिस्ट हैं, ठीक है, जिन्होंने कुछ नई चीजें दी, नए कंसेप्ट दिए, ठीक है, किससे रिलेटेड दिए? हदजा ग्रुप से लिए रिलेटेड दिए, ठीक है। तो 1960 में आपको अफ्रीका की एक प्रजाति है जिसका नाम है हदजा, दो स्पीसीज या मैं कहूं दो ट्राइब्स के बारे में हमने पढ़ा है, कुंगशान और हदजा, आपको याद होगा इस वीडियो में। तो कुंगशान और हदजा दो ऐसी ट्राइब हैं जिनका इस्तेमाल या मैं कहूं कि जिनका रेफरेंस लिया जाता है पुरानी स्पीसीज को पढ़ने में, ठीक है। प्रेजेंट और पास्ट को जब हम रिलेट कर रहे थे तो आपको याद होगा, है ना, उस दौरान कुंगशान और हदजा के बारे में हमने पढ़ा था।
तो कुंगशान और हज्जा ये दो स्पीसीज हैं। अब ये जेम्स वुडन वुडबम साहब जो हैं ये इसलिए फेमस हैं क्योंकि ये जब एक्सकेवेशंस कर रहे थे, अपने रिसर्च कर रहे थे, तो इन्होंने प्रेजेंट को पास्ट से रिलेट करने के लिए हज्जा ग्रुप के ऊपर स्टडी की थी, ठीक है। और हज्जा ग्रुप 1960 के आसपास इन्होंने जब स्टडी किया तो एक कुछ नए इंसाइट्स मिले इन्हें, कुछ नई चीज़ें निकल के आई, ठीक है। इन्होंने कोशिश करी, इन्होंने रिलेट करने की भी कोशिश करी, थ्योरी स्टैब्लिश करने की कोशिश करी कि हाँ कुछ ना कुछ रिलेशंस है प्रेजेंट हंटर गैदरर सोसाइटीज और पास्ट की हंटर गैदरर सोसाइटीज में। क्लियर है? तो वुडबम साहब किस लिए फेमस हैं? हज्जा ग्रुप के बारे में कुछ नई बातें बताने के लिए फेमस हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Where did Hadza group live? Write any two features. चलिए अब डिस्क्रिप्शन की भी बात कर लेते हैं। जब हज्जा आ ही गया तो Hadza group lived around Lake Eyasi. तो अफ्रीका में लेक एयासी के पास में हज्जा ग्रुप जो है वो रहता था, ठीक है। <clears throat> ये भी ईस्टर्न पार्ट में ही है। अब इनके features, they were mainly hunter, ठीक है, ये ज्यादातर शिकारी थे, ठीक है, हंटर एंड गैदरर्स बोथ, ठीक है। तो ये हंटर और गैदरर दोनों थे। They never claimed over land as its resource. आपको याद होगा कि हज्जा में इन्होंने किसी भी रिसोर्स के ऊपर प्रोप्राइटरशिप नहीं की थी। हर एक इंसान को इस कम्युनिटी के हक होता था कि वो किसी भी जगह पर जाकर सेटल हो सकता है, किसी भी लैंड रिसोर्स को, वाटर रिसोर्स को, फॉरेस्ट रिसोर्स को, एनिमल रिसोर्स को जो है वो अपने लिए यूटिलाइज कर सकता है। इन्होंने एरिया नहीं डिवाइड किया था। अमूमन ट्राइब्स में क्या देखा जाता है, 1960 में, अभी आपने जस्ट क्वेश्चन पहले पढ़ा, 1960 में इस ट्राइब की स्टडी की गई, तो 1960 कोई बहुत पुराना नहीं है, ठीक है, अभी की बात है। तो अब उस दौरान जब आप देखोगे तो आज भी ऐसी बहुत सारी ट्राइब्स हैं जिनके इलाके हैं कि इस पर्टिकुलर एरिया में अगर आप जाएंगे तो वो ट्राइब से आपको खतरा भी हो सकता है, ठीक है। अगर, अगर वो ट्राइब खतरनाक है तो नहीं, कई बार ट्राइबल लोग बहुत सीधे होते हैं, वो आपसे ही डर जाएंगे, ठीक है, आप ही उनके लिए खतरा हो। तो हज्जा लोग क्या होते थे, किसी भी रिसोर्स पे अपना क्लेम नहीं करते थे, ठीक है, कोई प्रोप्राइटरशिप नहीं होती थी, हर एक चीज फ्री है कि कम्युनिटी का कोई भी पर्सन उसको यूटिलाइज कर सकता है, ठीक है। होपफुली समझ में आ गया। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन। What is ethnography? बड़े इजी इजी से क्वेश्चन आप देख रहे हो आ रहे हैं आपके पास। लगभग लगभग सारे कंसेप्ट्स जो है आपने जो वीडियोस में सुने हैं, देखे हैं, वो एक बार वापस से आपको ब्रश अप हो जा रहे हैं प्रॉपर, ठीक है ना। तो एथनोग्राफी क्या है? The study of contemporary ethnic groups, यानी कंटेम्प्रेरी का मतलब होता है समकालीन, और समकालीन का मतलब होता है आज के जमाने का, आपके जमाने का, समकाल, उस जमाने का, ठीक है। तो the study of contemporary ethnic group, यानी पुराने, जो पुराने ग्रुप्स हैं, पुराने समूह हैं, ठीक है। The study of contemporary ethnic groups is called ethnography. तो एथनोग्राफी क्या है? आप आज के जमाने में जो ट्राइबल्स हैं, हंटर गैदरर सोसाइटीज हैं, उनकी स्टडी करना है आपको, ठीक है। तो ये एथनोग्राफी कहलाती है। It deals with examination of their modes of livelihood. अब इसमें एथनोग्राफी में स्टडी क्या करते हैं हम, उन ट्राइब्स के डिफरेंट डिफरेंट एस्पेक्ट्स को देखते हैं और इन डिफरेंट एस्पेक्ट्स से हम रिलेट करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। किन चीजों को रिलेट करने की कोशिश करते हैं? पुराने जमाने की चीजों को। तो उनका आजीविका का साधन क्या है, कैसे वो भोजन ग्रहण करते हैं, कैसे वो अपना लाइवलीहुड चलाते हैं, ठीक है, खेती करते हैं, हंटिंग करते हैं, गैदरिंग करते हैं या कुछ और इकोनॉमिक एक्टिविटीज करते हैं। So mode of livelihood, rituals, किस किस तरीके के कस्टम्स और रिचुअल्स हैं उनके यहाँ और उनके ट्रेडिशंस क्या हैं, किस तरह के त्यौहार मनाते हैं, वुमेन्स और मेंस के बीच के रिलेशन क्या है, सोशल स्टेटस क्या है उनका, शादी ब्याह कैसे करते हैं वो, ठीक है। मतलब हर एक चीज ट्राइब्स की जो है वो आप जब स्टडी करते हो तो वो एथनोग्राफी में आती है। चलिए होपफुली आपको समझ में आ गया एथनोग्राफी क्या है। आगे बढ़ते हैं। When did people of different corners of the world begin to learn domestication of plants and animals? ठीक है, when did people of different corners of the world, दुनिया के अलग अलग कोने के जो लोग हैं, इन्होंने कब शुरू किया क्या? Learn domestication of plants and animal, यानी जानवरों का पालन करना, डोमेस्टिकेशन करना और पौधों का भी उपयोग करना कब शुरू किया, कब सीखा ये? तो people of different corners of the world begin to learn domestication of animals and plants around 10,000 to 4,500 years ago. ये वो टाइम था जब पर्टिकुलर ह्यूमन बीइंग एक जगह पर सेटल होना शुरू कर रहा था, और जब एक जगह पर सेटल होना शुरू कर रहा था इसका मतलब साफ था कि अब वो क्या है, अब वो आसपास के रिसोर्सेज को पहचानने लगा है, सीजनल पैटर्न्स को, सीजनल चेंजेस को पहचानने लगा है, टाइप्स ऑफ क्रॉप आइडेंटिफाई करने लगा है, और उसे पता है कि इस पर्टिकुलर सीजन में ये क्रॉप ग्रो होती है, डिफरेंट डिफरेंट प्लांट्स के बारे में भी पता है, इस एनिमल्स का ये यूज है ये भी पता है, इसलिए अब वो एक जगह पर सेटल होकर क्या कर रहा है, उन प्लांट्स को ग्रो कर रहा है। तो एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज भी शुरू हो जाएंगी, इसीलिए भी आप देखेंगे इसी के आसपास, ठीक है। तो इंसान ने कब सीखा? आपका आंसर साफ सुथरा सीधा सा है, दस हजार साल से साढ़े चार हजार साल पहले या दस हजार से साढ़े चार हजार साल के बीच में। अब देखिए आप एग्जैक्टली ईयर हजारों साल पहले का कभी डिसाइड नहीं कर पाएंगे। क्यों नहीं कर पाएंगे? क्योंकि क्या होता है, जब हम एविडेंसेस करते हैं तो डिफरेंट डिफरेंट साइंटिफिक मैकेनिज्म्स जो होती हैं वो आपको एक रफ आइडिया देती हैं, ठीक है। इसलिए आप हमेशा आपको एक टाइम स्पैन मिलेगा, एग्जैक्ट डेट नहीं मिलेगी कि रविवार को चार बज के पांच मिनट पे लोगों ने सीख लिया, ठीक है ना, पांच मई को, दस मई को, कि इंसान ने क्या किया, डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल सीख लिया। नहीं, एग्जैक्ट डेट नहीं मिलने वाली यहाँ पे। एग्जैक्ट डेट आपको बहुत बाद में मिलेगी जब आपके पास रिटर्न एविडेंसेस है प्रॉपर, जिनको आप बहुत अच्छे से पढ़ सकते हैं। ये उस जमाने की चीजें हैं जिस दौरान रिटर्न एविडेंसेस थोड़ा सा मुश्किल होते थे। चलिए आगे बढ़ते हैं।
When did last ice age come to an end? आखिरी जो हिम युग था, आइस एज था, वो कब आया? What was its result, और उसका परिणाम क्या था? तो आइस एज आपको अभी पहले ही बता चुका मैंने, है ना, कि जब पूरी दुनिया में बर्फ जो है वो फैली हुई है, चादर बर्फ की जो है वो फैली हुई है, तो लगभग तेरह हजार साल पहले आपको टाइमलाइन पढ़ाई थी लास्ट में, इवन अपलॉग भी हमने डिस्कस किया है, तो उसमें भी आप देख सकते हैं, शायद उसमें है या शायद टाइमलाइन में तो है ही है, टाइमलाइन वाला, वाला जो वीडियो है उसमें हमने डिस्कस किया है कि किस टाइम पर्टिकुलर पीरियड पर कौन सा इंसिडेंट हो रहा है, ठीक है ना। तो हाँ, तेरह हजार साल पहले जो है वो क्या हुआ, लास्ट आइस एज आई, ठीक है, और खत्म हो गई, है ना, कम टू एंड, खत्म हो गई एक्चुअल में। As a result of this favourable conditions for growing crops prevailed, और जैसे ही आखिरी आइस एज खत्म हुई वैसे ही टेम्परेचर वार्म होना शुरू हो गया, क्लाइमेटिक कंडीशंस कंपैरेटिवली वार्म हो गई थी, और अब ये बहुत फेवरेबल कंडीशंस थी जिससे अब क्या हो सकता था, कल्टीवेशन या एग्रीकल्चरल प्रोसेस शुरू हो सकती थी। तो खेती के लिए जो बैकग्राउंड क्रिएट होगा वो इसी के आसपास होगा। आप देखिए तेरह हजार के आसपास आइस एज खत्म हो रही है, लास्ट आइस एज, और उसके जस्ट बाद आप देखेंगे तो टेन थाउजेंड, अभी जस्ट हमने पढ़ा ten thousand years around domestication of animal शुरू होगा और एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस भी शुरू हो जाने वाली हैं, ठीक है। लगभग पांच हजार साल के आसपास तो आपको शहर मिल जाएंगे। अगला चैप्टर जो हम शुरू करने वाले हैं मेसोपोटामिया के ऊपर, ठीक है, वो इसी के आसपास तो शुरू होगा, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। Give reasons to prove why the people living in the Hadza did not face food scarcity. तो इसलिए क्योंकि ये नेचर के बहुत क्लोज हैं, समझदारी से काम ले रहे हैं हमारे और आपकी तरह नहीं कि पहले पहले खा लो, बाद में आने वाली जनरेशन के लिए बचे चाहे ना बचे, है ना, और फिर बाद में सस्टेनेबल डेवलपमेंट का कॉन्सेप्ट बोलो, है ना। So people living in Hadza did not face any food scarcity due to abundance of food items such as tuber, berries, fruits, etc. अब क्या होता था, हमने पढ़ा वहां पे कि दो तीन चीजें होती थी। सबसे पहला कि इनके पास एक तो बहुत ज्यादा अमाउंट में खाने पीने की चीजें थी वहां पे, ठीक है। फिर अस्सी परसेंट क्या करते थे, अस्सी परसेंट फूड आइटम्स जो होता था ये ये गैदरिंग करते थे, ठीक है, यानी जो वेजिटेबल आइटम्स हैं ये इनके फूड का अस्सी परसेंट हिस्सा हुआ करता था, और रेस्ट ऑफ द ट्वेंटी परसेंट जो होता था ये मीट और हनी प्रोडक्ट्स जो फॉरेस्ट अदर फॉरेस्ट प्रोड्यूसर्स हैं उनसे ये इस्तेमाल करते थे। अच्छा, इसके साथ साथ क्या होता था, इसके साथ साथ ये एक खास चीज होती थी कि ये उतनी ही हंटिंग एक्टिविटी करते थे जिससे जानवर एंडेंजर्ड ना हो जाएं, ठीक है ना। हंटिंग एक्टिविटी भी बहुत सस्टेनेबल करते थे ये, तो हंटिंग में भी ये इस चीज का ध्यान रखते थे कि अपनी खाने की जरूरतें भी पूरी कर लें और जानवरों को भी ज्यादा दिक्कत ना हो, ये नहीं कि कल के लिए फिर जानवर ही खत्म हो जाएं, ठीक है। तो इसलिए इनके पास हमेशा खाने पीने की चीजों की जो है वो उपलब्धता थी, ठीक है, अबंडेंस थी, कभी भी स्कार्सिटी नहीं हुई, कभी भी कमी नहीं आई। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं।
What were the dietary habits of Hadza group? ठीक है, सो डाइटरी हैबिट्स, खाने की आदतें कैसी थी हज्जा ग्रुप के जो लोग थे उनकी खाने की आदतें कैसी थी, लगभग सिमिलर आंसर अभी हमने डिस्कस किया। तो dietary habits of Hadza group included wild tubers, meat and honey. जो जैसा मैंने कहा कि लगभग ये कुछ वेजिटेरियन प्रोडक्ट्स और बाकी का जो बचा हिस्सा होता था वो मीट और हनी वगैरह से जो फॉरेस्ट प्रोड्यूस होते थे उससे ये पूरा करते थे। तो कुल मिला के वेज और नॉन वेज दोनों खाते थे, है ना, अच्छे लोग थे। चलो भाई <clears throat> थे नहीं, अभी भी हैं। Question 44, list the wild animals hunted and consumed as meat by Hadza group. Hadza group के द्वारा आपको ये बताना है कि किन किन एनिमल्स को वो हंट करते थे और कंज्यूम करते थे, ठीक है। यानी मांस का जब कंजम्पशन होता था तो उसमें जानवरों का ऑब्वियस सी बात है हंटिंग होगा, तो कौन-कौन से एनिमल्स को जो है वो हंट किया जाता था अपने मीट रिक्वायरमेंट्स को पूरा करने के लिए। तो Hadza group consume the meat of zebra, giraffe, buffalo, ठीक है। यहाँ पे आई थिंक स्पेलिंग मिस्टेक हो गया है, rhinoceros should be there, and water duck, baboon, lion, leopard, ठीक है, खरगोश वगैरह, और इसके अलावा बहुत सारे ऐसे जानवर होते थे, तो इन जानवरों का शिकार वो किया करते थे। <clears throat> चलिए आगे बढ़ते हैं। तो इस तरीके से लगभग हमने शॉर्ट आंसर्स जितने हैं वो सारे डिस्कस कर लिए हैं। अब आगे हम लॉन्ग आंसर्स पे भी आएँगे, एमसीक्यूज पे भी आएँगे, तो इन क्वेश्चंस को आप देखते रहिए, आपका पूरा का पूरा जो चैप्टर है वो एक बार ब्रश अप हो जाएगा, रिवाइज हो जाएगा, क्योंकि मैक्सिमम कंसेप्ट्स, टर्मिनोलॉजीज जो है वो वापस से इसमें रिवाइज कर दिए गए हैं। चलिए, तो मुझे आशा है कि ये आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। बने रहिए हमारे साथ। Thank you.